नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the study with SK में। आज हम इतिहास विषय के साथ उपस्थित हैं। तो इतिहास विषय के सामान्य ज्ञान के जितने भी प्रश्न हैं, आज हम उन सभी प्रश्नों के साथ उपस्थित हैं, जो कि पीडीएफ फॉर्म में आपको ONELINER के तरीके से पढ़ाया जाएगा। तो इसमें हम उन प्रश्नों का ज़्यादा डिटेल तो नहीं करेंगे, बाकी ONELINER में आपका जानते ही हैं कि जितने भी यूपीपीसीएस से नीचे लेवल के एग्ज़ाम होते हैं उन सब में ONELINER से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे हमारा यूपी ट्रिपल एससी का हो गया, और भी जितने भी बीडीओ के एग्ज़ाम हो गए, लेखपाल के एग्ज़ाम हो गए, वार्डन के हो गए, जितने भी हमारे एग्ज़ाम्स होते हैं जिनमें सामान्य ज्ञान पूछा जाता है, जिनको आप सामान्यतः स्टैटिक जीके बोल देते हैं, तो उन सब की चर्चा इसमें होगी। तो इसमें संपूर्ण इतिहास, मतलब इतिहास में हमारा इसमें संपूर्ण इतिहास का ONELINER बनकर तैयार हुआ है। तो उन सब क्वेश्चनों की चर्चा हम शुरू करते हैं। तो आप चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और लोगों तक शेयर करिए, जिससे आने वाले सभी लोग इस क्लास का लाभ उठा सकें। तो शुरू करते हैं आज हम अपना इतिहास का सामान्य ज्ञान। तो हमारा पहला प्रश्न है, इसमें हम इतिहास के सभी प्रश्न, जैसे कि हमारा प्राचीन इतिहास से शुरू होगा और आधुनिक भारत, मध्यकालीन भारत, सभी सभी प्रश्न जितने भी सामान्य अध्ययन के पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको ONELINER में मिलेगा और जहाँ पे ज़रूरी होगा वहाँ पे हम उसका डिटेल भी बताएंगे। तो शुरू करते हैं हम पहले प्रश्न से। सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियाँ। तो सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियाँ कैसी थी? चौड़ी और सीधी थी। जो सिंधु घाटी सभ्यता की शहरों की गलियां थी वो समकोण पर काटती थी, जो कि आपको दिख रहा है, चौड़ी थी और सीधी थी। तो ये जो समकोण पर काटती थी, इनकी गलियां जो थी सिंधु घाटी सभ्यता को, क्योंकि यह नगरीय सभ्यता थी, तो इनकी जो चौराहा होते थे वो समकोण पर एक दूसरे को विभाजित करते थे। और देख लेते हैं अगला प्रश्न, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खंडहर निम्न में से किस नदी के तट पर पाए गए? तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खंडहर जो हैं, तो हड़प्पा के जो खंडहर वो रावी नदी के तट पर, और जो मोहनजोदड़ो के खंडहर हैं वे सिंधु नदी के तट पर पाए गए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अभी तक अज्ञात है। तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो भी हमको अभी तक उत्खनन में जो भी सामग्रियां मिली हैं, जो अभी तक उनका मतलब जो लिखाई है वो अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है, इसलिए यहाँ पे लिख दिया गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अज्ञात है। बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? तो चन्हूदड़ो जो स्थान था ये बिना दुर्ग के था। और बाकी आपको आगे प्रश्न में मिलेगा कि कौन कौन से स्थान दुर्गीकृत थे, कौन से स्थान दुर्गीकृत नहीं थे, कौन से स्थान पश्चिमी टीले पर थे, कौन से पूर्वी टीले पर थे, कौन सा स्थान ऊंचाई पर था, इन सब की चर्चा आगे होगी। अब हम देख लेते हैं मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है। तो मोहनजोदड़ो का जो सबसे बड़ा भवन है वो धान्यागार यानी कि अन्नागार जो था वहाँ का सबसे बड़ा भवन था, जहाँ पे अन्न रखे जाते थे, जिसको धान्यागार बोला गया है। अब जैसे कि विशाल विशाल स्नानागार, जैसे कि अन्नागार यहाँ का सबसे बड़ा भवन है, उसी तरीके से विशाल स्नानागार जिसको आप अंग्रेजी में ग्रे, ग्रेट बाथ बोल सकते हैं, जिनको स्विमिंग पूल आप बोल सकते हैं, तो मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार की खोज हुई है। आगे देखते हैं सिंधु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से किसकी मूर्ति थी? तो ये नृत्य करती हुई एक बालिका की या नृत्यांगना की तस्वीर मिली है, जो मूर्ति मिली है वह सिंधु घाटी लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है, जो एक मूर्ति के रूप में मिली हुई है, जो मूर्ति नृत्य करती हुई एक बालिका या नृत्यांगना की थी। ये जो देवी माता की पूजा संबंधित थी, तो सिंधु घाटी में जो देवी माता की पूजा सिंधु घाटी सभ्यता के लोग देवी माता की पूजा करते थे, क्योंकि ये जो सत्ता यहाँ की थी वो मात्र सत्तात्मक सत्ता मानी गई है। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर यानी कि पत्तन नगर है ये, पत्तन नहीं, पत्तन नगर यानी कि बंदरगाह, जहाँ से वो अपना व्यापार करते थे, तो यह लोथल में पाया गया है। और लोथल कहाँ पर है? तो लोथल ये हमारा है गुजरात में। तो गुजरात के लोथल में सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर या बंदरगाह पाया गया है। लोथल नामक स्थान पर इन सभ्यताओं में से किसका जहाजी माल घाट था? तो सिंधु घाटी सभ्यता, अभी हमने जैसे बंदरगाह बताया वही विषय यहाँ पे भाषा सिर्फ बदल दी गई है, जहाजी माल घाट कि कहाँ से माल की ढुआई करके अन्य देशों में कहाँ पे वहाँ से माल की, जैसे आज विदेशों में हमारा व्यापार होता है उसी तरीके सिंधु घाटी सभ्यता के लोग भी व्यापार करते थे। तो उसी तरह तो वही बंदरगाह जैसे आज भी हमारे बंदरगाहों से व्यापार होता है, तो वहाँ पे लोथल जो बंदरगाह था उसी के सिंधु घाटी सभ्यता के लोग लोथल बंदरगाह से ही व्यापार किया करते थे।
और सिंधु घाटी अर्थव्यवस्था की ताकत क्या मानी जाती है? तो सिंधु घाटी अर्थव्यवस्था की ताकत कृषि मानी जाती है, क्योंकि वहाँ पे जो प्रमुखतया अभी तक खोज में पता चला है कि सिंधु घाटी की अर्थव्यवस्था कृषि आधारित थी। आगे हम देख लेते हैं, सिंधु सभ्यता के टेराकोटा में निम्नलिखित में से कौन सा पालतू जानवर विद्यमान नहीं था? तो वहाँ पर गाय की गाय जो है नहीं पाई गई है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के जो टेराकोटा यानी कि जो मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं तो उसमें अभी तक गाय की कोई भी चित्रकारी मिली नहीं है। और बाकी आपको घोड़े के, हाथी के, कई जानवरों के वहाँ पे मिले हैं, लेकिन वहाँ पर पालतू जानवरों में गाय की अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली है। देवी माता पूजा संबंधित थी, अभी हमने आपको ऊपर बताया सिंधु घाटी सभ्यता जो कि मातृ सत्तात्मक सभ्यता मानी जाती है, वहाँ पे देवी माता की पूजा की जाती थी। अब हम देख लेते हैं वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था। ये सब प्रश्न हमारे पिछले एग्जामों में पूछे गए हैं। वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन जो था दूध और उसके उत्पाद। जैसे आजकल दूध से अनेकों उत्पाद बनते हैं, उस समय भी दूध से कई प्रकार के उत्पाद बनते थे। तो वैदिक जो आर्य हुआ करते थे उनका मुख्य भोजन जो प्रमुख रूप से भोजन था वो दूध था, और दूध से बनने वाले उनके उत्पाद इनके प्रमुख भोजन में गिने जाते थे। अब हम देख लेते हैं कि कौन सा अन्य मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग में लाया गया था। तो ये माना जाता है जौ, और इसको जो आर्य बोलते थे उसको यव बोलते थे। जौ को जो आ वैदिक आर्य वाले थे या सिंधु घाटी सभ्यता वाले थे उसको यव बोलते थे। आगे देखते हैं वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग सबसे पहले किया गया। तो वैदिक सभ्यता में जो आर्य थे इन्होंने सबसे पहले तांबा यानी कि ताम्र का प्रयोग सबसे पहले किया। तो तांबा का प्रयोग होने की वजह से इसको ताम्रपाषाण युग भी कहा जाता है। वेद शब्द का अर्थ क्या है? तो जब यहाँ पे वेद बताया गया है तो वेद का अर्थ ज्ञान से संबंधित लिया गया है। जो ज्ञान की बातें हैं वो वेदों में निहित हैं, तो वेद शब्द का अर्थ ज्ञान माना गया है। आर्य आर्य से पूर्वों के साथ अपने संघर्षों में सफल रहे। तो जो आर्य थे वो पूर्वी, जो पूर्वी क्षेत्र थे ये अपने संघर्षों में कैसे सफल रहे? क्योंकि उनके पास घोड़े थे और घोड़ों रथों का प्रयोग करते थे। घोड़े जो थे रथों को खींचते थे, तो आर्य घोड़ों द्वारा चलाए गए रथों का प्रयोग करते थे, इसीलिए पूर्वी लोगों पर इस संघर्ष में अधिक सफल रहे।
आर्यों की जो आरंभ माना जाता है वैदिक काल में, तो आरंभिक वैदिक काल में पूर्ण व्यवस्था किस पर आधारित थी? तो व्यवसाय पर। जैसे हमने आपको अभी बताया कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कृषि आधारित उनकी व्यवस्था थी, तो वो भी व्यवसाय पर आधारित थी। तो आरंभिक वैदिक काल में भी पूर्ण व्यवस्था व्यवसाय पर आधारित थी। आर्यों को एक जाति कहने वाला पहला यूरोपियन कौन था? यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। आर्यों को एक जाति कहने वाला पहला यूरोपियन मैक्स मूलर था, जो कि एक यूरोपीय विद्वान था मैक्स मूलर। उसी ने आर्यों को जाति की संज्ञा दी कि आर्य एक जाति समूह है। आर्यन जाति जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ मानी जाती है? तो यह सप्त सिंधु का क्षेत्र माना जाता है। जो सैंधव सिंधु सभ्यता या सैंधव सभ्यता, उसी को सप्त सिंधु, क्योंकि वहाँ पे सात नदियों का क्षेत्र है। जैसे जिसको जैसे आज हम पंजाब माने जा मानते हैं, जैसे पंजाब में पांच नदियों का समूह माना जाता है, लेकिन वर्तमान के हमारे जो पंजाब जो हमारे शा, शासन में है, वहाँ पे इस समय तीन ही नदियाँ हैं और बाकी की नदियाँ वो जो वर्तमान में पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान के पास नदियाँ हैं। तो उस समय सभी तो पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान, ये सब तो पहले हमारे भारत के हिस्सा हुआ करते थे। उसमें जो सा, सात नदियों का जो सप्त सिंधु प्रदेश था, उसी में आर्यन जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती मानी गई है। निम्न में से कौन सी जनजातीय सभा सामान्य रूप से जनजातीय सरदार या मुखिया के चुनाव में शामिल होती थी? तो इसमें दो प्रकार की समितियां होती थी, जिनको समिति और सभा नाम से संबोधित किया जाता था। तो जो जनजातीय सभा होती थी, तो इनमें जो सरदार यानी कि मुखिया का चुनाव होता था, उनमें दो प्रमुख थी, समिति और सभा। वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे क्या कहते थे? तो कर को बलि कहा जाता था। तो जो वैदिक युग में राजा अपनी जनता से कर वसूलती थी, जैसे आज हमारे जो टैक्स रिवेन्यू किया जाता है उसको जीएसटी बोला जाता है, उसी तरीके से वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसको बलि का नाम दिया गया। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? यह कई परीक्षाओं में बहुत बार पूछा जा चुका है। तो ऋग्वेद जो हमारा प्रमुख वेद है, जो सबसे प्राचीनतम वेद ऋग्वेद है, उसी से हमारा गायत्री मंत्र लिया गया है, जो आप जानते ही ओम भूर्भुवः स्वः है। भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? त्या मुंडको उपनिषद से लिया गया है। तो मुंडको उपनिषद से सत्यमेव जयते को लिया गया है। सत्यमेव जयते का अर्थ आप जानते ही हैं कि सत्य की हमेशा जय हो, क्योंकि सत्य की हमेशा जय होती है और सत्यमेव जयते हमारा मुंडको उपनिषद से लिया गया है।
किस विदुषी ने वाद विवाद में अज्ञे अजेय याज्ञवल्क्य को चुनौती दी थी? तो गार्गी याज्ञवल्क्य संवाद आपने सुना होगा। तो ये गार्गी जो महिला थी, इन्होंने वाद विवाद में याज्ञवल्क्य को चुनौती दी थी कि आप गार्गी से चर्चा कीजिए, किसी भी मुद्दे पर वाद विवाद कीजिए। गौतम बुद्ध का जन्म स्थान ये तो आपको पता है लुम्बिनी है। लुम्बिनी में गौतम बुद्ध का जन्म स्थान माना जाता है। गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है? तो अशोक मौर्य का जो रुम्मिनदेई का स्तंभ यानी कि जो शिलालेख है, रुम्मिनदेई का शिलालेख, अशोक मौर्य जो है इसको शिलालेख लिखवाने का काफ़ी ज़्यादा महा मतलब प्राप्त हुआ है कि अशोक मौर्य ने काफ़ी ज़्यादा शिलालेखों का उत्खनन करवाया है। तो रुम्मिनदेई का जो इसका शिलालेख है उसी पर गौतम बुद्ध के जन्म स्थान के अंकित होने की बात लिखी हुई है कि गौतम बुद्ध का जन्म स्थान लुम्बिनी है। बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? तो बुद्ध जो है गौतम बुद्ध ये शाक्य वंश से संबंधित माने जाते हैं। और प्रथम बौद्ध परिषद जो जो पर, पर, इनकी पहली बौद्ध संगीत जिसको आप बोल सकते हो कहाँ पर हुई थी? राजगृह में। राजगृह जिसको गिरिब्रज बोला जाता था, उसी राजगृह में प्रथम बौद्ध परिषद या प्रथम बौद्ध संगीत आयोजित की गई थी। आगे हम देख लेते हैं पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन किसने किया? जबकि हमारे इतिहास में चार ही बौद्ध संगीतियों परीक्षा में तो चार ही बौद्ध संगीतियां पूछी जाती हैं, जो कि चौथी बौद्ध संगीति कश्मीर के कुंडल वन में कनिष्क शासन काल में आयोजित की गई थी। लेकिन पांचवी बौद्ध संगीति या बौद्ध परिषद ये हर्षवर्धन के कार्यकाल में हुई थी। माना जाता है कि पांचवी बौद्ध संगीति हर्षवर्धन के कार्यकाल में हुई थी। और बुद्ध का अर्थ जो है, जो हमारे गौतम बुद्ध हैं, इनमें जो बुद्ध का अर्थ है ये है ज्ञान प्राप्ति से। बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा। ये वर्ग थे स्त्रियां और शूद्र। तो हमारे जो गौतम बुद्ध थे इन्होंने स्त्रियों और शूद्र को एक साथ जोड़ करके महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा, क्योंकि उस समय जो ब्राह्मणवादी ग्रंथ चल रहे थे तो उनमें ब्राह्मणों को ज़्यादा तवज्जो दे दिया गया था। जैसे उस समय चार वर्ण व्यवस्था, वर्ण उस समय तो वर्ण व्यवस्था चलती थी, जातियाँ तो चलती नहीं थी, तो चार वर्ण थे, क्षत्रिय, जैसे कि क्षत्रिय धर्म हो गए, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो शूद्रों को सबसे मतलब हीन दृष्टि से देखा जाता था और उन्हीं के समान स्त्रियों को भी माना जाता था।
तो स्त्रियां और शूद्र को ये लोग बहुत ही मतलब क्षत्रिय और जो ब्राह्मण थे ये लोग स्त्रियों और शूद्र को बहुत ही हीन भावना से देखते थे। तो बौद्ध धर्म ने इन समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़ करके एक महत्वपूर्ण प्रभाव मतलब इनको एहसास दिलवाया कि छुआछूत जैसी कोई बात नहीं है, आप लोग किसी से कम नहीं हैं। तो बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन यानी कि प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया? ये सारनाथ में दिया। आप जानते हैं ये कम से कम हजारों बार ये प्रश्न पूछा गया है। धातु से बने पहले सिक्के प्रकट हुए थे बुद्ध के काल में। तो गौतम बुद्ध के काल में धातु से बने सिक्के पहले ही प्रकट हुए थे। प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई थी? तो पाली भाषा में जो है बौद्ध बौद्ध ग्रंथ धर्म ग्रंथों की रचना की गई थी। और हम आगे देखते हैं, जैसे कि हम आपको इस क्लास में पढ़ा रहे हैं कि इसमें इतिहास से संबंधित जितने भी शुरू से लेकर अंतिम तक इतिहास की पूरी जानकारियां इसमें दी जाएंगी। तो जो इतिहास पढ़ चुके हैं उनके लिए तो यह बहुत बेनिफिट है, लेकिन जो अभी नए हैं, जो इतिहास की जानकारी जिनको नहीं है, उनको उनको भी यह क्लास अगर देखेंगे तो उनके लिए भी यह काफ़ी लाभदायक होगा कि आगे जब वो इतिहास की पूरी की पूरी क्लास करेंगे तो उनको इससे काफ़ी बेनिफिट मिलेगा कि हमको आगे पढ़ना क्या है, क्योंकि हमें सीरियल वाइज पूरा पढ़ा रहे हैं। क्योंकि सिंधु सभ्यता से हमने शुरू किया और फिर उसके बाद हमने वैदिक सभ्यता में आर्यों को पढ़ाया, उसके बाद अब हम बौद्ध धर्म पे पहुंच चुके हैं। अब आगे ऐसे ऐसे क्रम वाइज हम चलते रहेंगे। तो आप देखते रहिए क्लास को और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो और आगे चलते हैं हम, आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रचे गए? तो आरंभिक बौद्ध साहित्य हमारे पाली भाषा में रचित हुए। बौद्धों के पवित्र ग्रंथ का नाम क्या है? त्रिपिटक। अभी हम आगे इनकी चर्चा करेंगे, त्रिपिटक में कौन कौन से ग्रंथ शामिल थे। बौद्ध धर्म में बुल का संबंध बुद्ध के जीवन की किस घटना के साथ है? तो जो जन्म की घटना है बुद्ध के, तो उसको बुल की संज्ञा मतलब साण, जो साण है बुल, इसका संबंध बुद्ध के जन्म से माना जाता है। भारत में पांचवी शताब्दी के प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो नालंदा, आप जानते हैं नालंदा में भारत में पांचवी शताब्दी के प्राचीन में ही विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी और नालंदा में विदेशों से भी आकर लोग पढ़ाइयाँ करते थे। बुद्ध को प्रबोध यानी कि ज्ञान कहाँ पर प्राप्त हुआ? तो ये ज्ञान इनको प्राप्त हुआ बोध गया में।
बुद्ध, धम्म और संघ मिलकर क्या कहलाते हैं? तो ये त्रिरत्न कहलाते हैं। अभी हमने आपको त्रिपिटक बताया, वो अलग चीज है, त्रिरत्न अलग चीज है। त्रिरत्न में बुद्ध के जो बुद्ध, धम्म और संघ है, बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि और संघम शरणम गच्छामि, ये जो शब्द हैं ये त्रिरत्न से संबंधित हैं। त्रिपिटक में तो ग्रंथ हैं, उनकी चर्चा आगे होगी। त्रिपिटक में बाकी हम आगे तो बताएंगे, और बाकी जिसको पहले से पता है तो आप कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? तो बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म में काफ़ी चीज़ों की चर्चा की गई है। तो इच्छा सब कष्टों का कारण है, कष्टों का निवारण करना है, ये सब जो चर्चा की गई है, ये प्रचार जो कर रहे थे ये बौद्ध धर्म यानी कि गौतम बुद्ध द्वारा ये सब प्रचारित है। बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छत वाली अर्धगोलाकार संरचना क्या कहलाती है? तो यह स्तूप कहलाती है। जैसे कि बौद्ध स्तूप जो है, ये जो गोलाकार, गुंबदाकार, अर्धगोलाकार संरचना है, इसी को स्तूप कहा गया है। बुद्ध की मृत्यु किस वर्ष में हुई थी? तो बुद्ध की मृत्यु जो मानी जाती है ये चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में मानी जाती है। चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध की मृत्यु मानी जाती है। भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों में से किस दौरान क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे? तो बुद्ध के युग में क्षत्रिय जो थे एक विशिष्ट स्थान रखते थे। गौतम बुद्ध भी क्षत्रिय कुल से आते थे। महावीर कौन थे? अब हमने जैसे अभी चर्चा किया कि हम क्रम वाइज चल रहे हैं, तो अब बुद्ध के बाद हमारा कौन आ रहे हैं? महावीर। तो ये महावीर हमारे जो थे ये चौबीसवें तीर्थंकर थे। तेईसवें तीर्थंकर आप जानते हैं पार्श्वनाथ थे, और चौबीसवें तीर्थंकर हमारे महावीर माने जाते हैं जो कि जैन धर्म से संबंधित हैं। हमारा अगला प्रश्न है, भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? तो महावीर, जो वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं वो महावीर माने जाते हैं। बाकी तो बहुत से इसके, अब जैसे चौबीसवें तीर्थंकर, इनके पहले तेईस तीर्थंकर हो चुके हैं, लेकिन उन्होंने इतना महत्वपूर्ण कार्य नहीं किया होगा जिससे इतिहास में उनको जगह नहीं मिली। लेकिन महावीर स्वामी जो थे, इनको इतिहास में अगर जगह मिली है तो इन्होंने काफ़ी महत्वपूर्ण काम किए होंगे। तो ये चौबीसवें तीर्थंकर थे जिन्होंने जैन धर्म का स्थापना का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। तो वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण कहाँ पर प्राप्त किया? पावापुरी में। और गौतम बुद्ध ने जो अपना महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था वो कुशीनगर, यानी कि कुशीनारा उसी को बोला जाता है या कुशीनगर बोला जाता है।
और महावीर के जो परिनिर्वाण यानी कि जहाँ मृत्यु हुई थी वो पावापुरी में हुई थी। जैन साहित्य को क्या कहते हैं? तो जैन साहित्य को अंग कहते हैं। जैसे कि अभी हमने आपको त्रिपिटक बताया कि बौद्ध धर्म में तीन ग्रंथ हुआ करते थे जिनको त्रिपिटक कहा गया, और जैन साहित्य जो है इसको अंग कहा गया। प्राचीन भारत का प्रसिद्ध शासक कौन था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था? तो ये थे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य जो था इसने जैन धर्म को अपनाया। दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र स्थित है, तो यह स्थित है कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में। तो चंद्रगुप्त अपने आखिरी दिनों में जब उत्तर भारत में सूखा पड़ गया तो ये दक्षिण भारत में कर्नाटक स्थित है, यहाँ के श्रवणबेलगोला में चंद्रगुप्त मौर्य महावीर स्वामी के साथ चले गए। तो भारत में सबसे पुराना लौह युग जुड़ा हुआ है, तो भारत में सबसे पुराना लौह युग जुड़ा हुआ है चित्रित धूसर मृत भांडों के साथ। छठी शताब्दी ईसा पूर्व मगध में किसका विशाल भंडार था? तो लौह, जो लो लोहा है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व मगध में विशाल भंडार लौह का प्राप्त हुआ कि मतलब लौह का भंडार जो है ये सबसे पहले छठी सदी ईसा पूर्व में लौह का भंडार मिला। उसी के बाद से तो डेवलपमेंट यानी कि विकास इतनी तेज़ी से हुआ। आप जानते हैं मगध सबसे बड़ी महाजनपद हुआ करता था। मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? तो बिंबिसार। बिंबिसार जो है मगध के उत्थान के लिए प्रथम उत्तरदायी शासक था। उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया। तो पहली बार हाथियों का इस्तेमाल मगध ने किया। जो मगध महाजनपद था इसी ने सबसे पहले हाथियों का इस्तेमाल किया। तो हाथियों की सेना उस समय इतनी मजबूत हुआ करती थी, इसीलिए जो भी और भी सोलह महाजनपदों में सबसे मजबूत महाजनपद मगध को माना जाता है। सिकंदर महान का शिक्षक कौन था? ये था अरस्तु। अरस्तु को और भी कई चीज़ों का जनक माना जाता है और बाकी शिक्षक के रूप में सिकंदर महान जो था, जिसको आप जानते हैं। प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा थी, तो संस्कृत भाषा प्राचीन काल में सबसे प्रमुख स्रोत सामग्री थी। हेरोडोटस को माना जाता है, तो हेरोडोटस को आप जानते हैं इतिहास का जनक माना जाता है, जिसको आप पितामह कह सकते हैं। ये तो अब कॉमन हो चुका है, बच्चा बच्चा जानता है कि इतिहास का जनक हेरोडोटस को माना जाता है, तो इसको आप छोड़िए। आगे देखिए, अलेक्जेंडर सिकंदर और पोरस ने लड़ाई लड़ी थी, तो हाइडेस्पीज, इसको हाइडेस्पीज का युद्ध या झेलम, क्योंकि ये झेलम नदी के किनारे हुआ था तो इसको झेलम का युद्ध माना जाता है।
जो पोरस राजा और सिकंदर था, सिकंदर को अलेक्जेंडर भी बोला जाता है, तो इन दोनों की लड़ाई झेलम नदी के किनारे हुई थी। इसको झेलम का युद्ध या हाइडेस्पीज का युद्ध माना जाता है। अब आगे हम देख लेते हैं, आगे हमारा है किसकी सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी के तट पर मुकाबला किया। अभी हमने चर्चा किया, ये पोरस जो राजा था इसी ने झेलम नदी के तट पर सिकंदर, जो कि इसको सिकंदर महान माना जाता है, इसका मुकाबला किया झेलम नदी के तट पर, जिसको झेलम का नदी का युद्ध भी बोल सकते हैं या हाइडेस्पीज का युद्ध बोल सकते हैं। जबकि परीक्षाओं में फंसाने के लिए हाइडेस्पीज का युद्ध ही पूछा जाता है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाए कि हाइडेस्पीज क्या है। तो आप याद रख सकते हैं कि सिकंदर और पोरस के बीच जो झेलम नदी के तट पर युद्ध हुआ था उसी को हाइडेस्पीज का युद्ध कहा जाता है। यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम क्या है? तो धार्मिक पाठ इसका मूसा संहिता है। यहूदियों के धार्मिक पाठ को मूसा संहिता बोला जाता है। महाभाष्य किसने लिखा? तो महाभाष्य पतंजलि का लिखा लिखा हुआ है। तो आज के पतंजलि नहीं, ये जो प्राचीन काल में पतंजलि हुआ करते थे उन्होंने महाभाष्य लिखा है। प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा थी। ये देखिए रिपीट हो गया, अभी हमने आपको इस भाषा का जिक्र किया। संस्कृत भाषा प्राचीन काल में सबसे प्रमुख सामग्री थी, स्रोत सामग्री जो लिखने के लिए प्रयुक्त होती थी। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मौर्य सिंहासन पर कौन बैठा? तो चंद्रगुप्त मौर्य के बाद बिंदुसार, अगला शासक बिंदुसार हुआ। यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला? तो यूनानियों को चंद्रगुप्त मौर्य ने भारत से बाहर निकाला था। बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति कहाँ पर थी? तो तक्षशिला जो हमारा है, तक्षशिला में अशांति बिंदुसार के शासन काल में फैली हुई थी। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे? अभी हमने आपको चर्चा किया कि चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम समय श्रवण बेलगोला, जो कि दक्षिण भारत के कर्नाटक में है, वहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन गुजारे। अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया? तो कलिंग युद्ध के बाद अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन आया। देवानाम प्रिय के नाम से कौन विख्यात है? तो यह है अशोक। अशोक को जो इसका उपनाम माना जाता है, इसको देवानाम प्रियदर्शी भी बोला जाता है। तो यह भी उसके शिलालेख से ही प्राप्त हुआ है। तो किस शिलालेख राजा देश ने अशोक ने कलिंग युद्ध के हताहतों का उल्लेख किया है? तो अशोक ने जो कलिंग युद्ध का चर्चा किया है वह अपने शिलालेख जिसको राजादेश भी बोल सकते हैं क्योंकि ये रा, राजा के आदेश से ही शिलालेखों पर लिखे जाते थे। तो जो तेरहवां शिलालेख है उसी पर कलिंग युद्ध का जिक्र किया गया है, जिसमें इसने कलिंग युद्ध में इतना लाश देखा जिसके इसका मन विचलित हो गया और इसने युद्ध त्याग की घोषणा कर दी। तो इसका जिक्र शिलालेख तेरहवें पर है। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आने वाला यूनानी राजदूत मेगास्थनीज था, जिसने इंडिका पुस्तक लिखी। तो इंडिका किसने लिखी, ये पेपर में पूछा गया है। मेगास्थनीज के लेखक कौन है? मेगास मेगास्थनीज ने इंडिका पुस्तक लिखी है। तो इंडिका किसने लिखी है? ये मेगास्थनीज ने लिखी है। मौर्य दरबार में ग्रीस के राजदूत का क्या नाम था? तो मौर्य दरबार में ग्रीस के राजदूत का नाम था मेगस्थनीज। अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया? अशोक ने उपगुप्त के संदर्भ में बौद्ध धर्म अपनाया। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य किस विद्या केंद्र से संबंधित थे? तो यह तक्षशिला जो है, तक्षशिला से संबंधित थे। कलिंग युद्ध किस वर्ष में हुआ? कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ बीसी में माना जाता है। अशोक पर कलिंग युद्ध का प्रभाव कहाँ दिखाई देता है? तो उसके तेरहवें शिलालेख, जिसको राज्यादेश बोला जा सकता है, तो तेरहवें शिलालेख पर कलिंग युद्ध का जिक्र किया गया है। अशोक ने वहां पर अपने युद्ध त्याग की भी चर्चा किया है। अगला हमारा है, मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रमुख केंद्र किसको माना गया? तो तक्षशिला को मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र माना गया। अर्थशास्त्र के लेखक किसके समकालीन थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य जो थे, अर्थशास्त्र के लेखक चंद्रगुप्त मौर्य थे, जो कि राजनीति पर लिखी हुई किताब थी। अर्थशास्त्र की रचना किसने की? कौटिल्य ने की। कौटिल्य जिनको विष्णुगुप्त या चाणक्य बोला जाता है, तो ये अर्थशास्त्र इन्हीं की रचना है। जिनको चाणक्य कहते हैं उन्हीं की रचना है अर्थशास्त्र। तो अर्थशास्त्र किसकी रचना है? ये चाणक्य की रचना है। ऊपर हमने शायद गलती से कुछ और बोल दिया, शायद चंद्रगुप्त मौर्य बोल दिया था। वो चंद्रगुप्त जो है वो चाणक्य के शिष्य रह चुके हैं, तो ये चाणक्य के समकालीन थे, तो अर्थशास्त्र के लेखक के समकालीन भी वही तो माने जाएंगे चंद्रगुप्त मौर्य, तो जिनको आप कौटिल्य या विष्णुगुप्त कह सकते हैं। तो चाणक्य की रचना है अर्थशास्त्र, जिसमें अर्थशास्त्र मतलब इसमें कोई इकोनॉमी यानी कि अर्थव्यवस्था संबंधित कोई नहीं बात की गई, इसमें सिर्फ राजनीति से संबंधित बातें की गई हैं। अशोक के शिलालेख किस लिपि में खुदे हैं? ब्राह्मी लिपि में। ये लिपि है, जैसे संस्कृत लिपि, पाली लिपि, प्राकृत लिपि है, उसी तरीके से ब्राह्मी लिपि है। तो ब्राह्मी लिपि में अशोक के शिलालेख शिलालेख जो हैं लिखे गए हैं।
पहली किसने कब और पहली बार अशोक के शिलालेखों का अर्थ स्पष्ट किया? तो अठारह में जेम्स प्रिंसेप ने शिलालेखों के अर्थ को स्पष्ट किया था। प्रसिद्ध कृषि शासक को शिलालेखों का जनक कहा जाता था। तो अशोक को शिलालेखों का जनक कहा जाता है, क्योंकि सर्वाधिक शिलालेख अशोक ने ही लिखवाए थे। मौर्य वंश के शासन के दौरान स्थानिक कौन था? तो जिला प्रशासक जो है वही स्थानिक के नौ तौर पे माना जाता था। मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने आकर मगध राज्य पर शासन किया? तो शुंग वंश ने आकर के मौर्य वंश के बाद शुंग वंश ने मगध राज्य पर शासन किया। मिलिंद पन्नो क्या है? मिलिंद पन्नो ये बौद्ध पाठ है। चरक किसके राज चिकित्सक थे? तो एक कनिष्क के राज चिकित्सक थे। और चरक जो कनिष्क ने चरक चरक को किसकी उपचार के लिए भेजा था? आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अगर आपको मालूम है। कुषाण काल में भारतीय और ग्रीक शैली के मिश्रित से विकसित कला विद्यालय को किस नाम से जाना जाता है? तो उसको माना जाता है गांधार कला। गांधार कला काफ़ी प्रसिद्ध कला है। तो कुषाण काल में भारतीय और ग्रीक शैली का मिश्रण है जिसको गांधार कला बोला गया। और कुषाण वंश के सबसे प्रसिद्ध राजा इसको कनिष्क माना जाता है, जो कि कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था। और कनिष्क के काल में ही बौद्ध संगीत, जो चतुर्थ बौद्ध संगीत कुंडल वन कश्मीर में हुई थी, वही मानी जाती है। कनिष्क किस वर्ष में राज्य सिंहासन पर आरूढ़ हुआ? अठहत्तर ईस्वी। अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क राज्य सिंहासन पर बैठा। शक संवत किसने और कब शुरू किया था? कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी से शक संवत को शुरू किया और शक संवत ही हमारा जो राष्ट्रीय कैलेंडर है उसको शक संवत ही माना जाता है। बौद्ध धर्म का संरक्षक कुषाण शासक कौन था? तो कुषाण शासक बौद्ध धर्म का संरक्षक कनिष्क को माना जाता, क्योंकि बौद्ध धर्म की सुरक्षा देने वाला कनिष्क था। कला की गांधार शैली किसके शासनकाल में पनपी? तो कनिष्क के शासनकाल में गंधार शैली पनपी, जो कि दो कलाओं का मिश्रण था। भारतीय और यूनानी कला के अभिलक्षणों को समन्वित करने वाली शैली का नाम क्या है? गांधार कला, अभी हमने आपको बताया। कनिष्क के शासनकाल में रहने वाले साहित्यकार कौन थे? तो ये नागार्जुन और अश्वघोष, ये दो साहित्यकार कनिष्क के शासनकाल के थे। राजा खारवेल किस चेदी वंश के महानतम शासक थे? कलिंग, जिनकी कलिंग पर जब दो सौ इकसठ बीसी जो कलिंग का युद्ध माना जाता है, जिसपे अशोक ने चढ़ाई की और वहां से लाशों को देखकर उसका जो है हृदय परिवर्तन हुआ। उसके बाद वहाँ का राजा खारवेल जो कि चेदी वंश का महानतम शासक बना। आगे है, सातवाहन का सबसे बड़ा शासक कौन था? तो सातवाहन जो शासक हुआ करते थे वो सबसे पहले अपने नाम के पहले अपनी माता का नाम लिखते थे। तो यहाँ पे जो सतकर्णी थे तो इन्होंने अपनी माता का नाम आगे लगा लिया, तो ये गौतमी पुत्र सातकर्णी। तो गौतमी पुत्र सातकर्णी कर्णी जो है ये सातवाहन वंश के सबसे बड़े और सबसे प्रमुख शासक माने जाते हैं। और पहला ज्ञात गुप्त शासक कौन है? ये श्रीगुप्त को माना जाता है। महरौली में जंग रहित लौह स्तंभ किसने स्थापित किया? गुप्त शासक ने किया। महरौली कहाँ पर है? महरौली दिल्ली में है। आप देख सकते हैं वहाँ लौह स्तंभ जो स्थापित है ये गुप्त शासक ने स्थापित किया था। और एक गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी यानी कि उपाधि धारण की थी वह कौन थे? ये चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको पूरा बोला जाता है चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। तो हमने आगे देखिए क्वेश्चन भी पूछा गया है, चंद्रगुप्त द्वितीय को और किस नाम से जाना जाता था? तो इनको और दूसरे नाम से विक्रमादित्य को नाम से जाना जाता था, जिनकी उपाधि थी विक्रमादित्य। गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को क्या कहते थे? तो गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को रुपयक कहा जाता था। आगे हमारा प्रश्न है, लक्ष्मी दौहित्र किसे कहते थे? लत तो लिच्छवी दौहित्र जो है इस समुद्रगुप्त को कहते थे। रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार रोम पर किसके द्वारा आक्रमण के साथ समाप्त हो गया? ये तो ये हूणों के द्वारा रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार रोम पर हूणों के आक्रमण द्वारा समाप्त हो गया। भारतीय नेपोलियन के नाम से आमतौर पर कौन हिंदू राजा जाना जाता है? तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। जैसे अभी नेपोलियन की चर्चा हमने की है, समुद्रगुप्त को नेपोलियन बोला जाता है, उसी तरीके से तो भारत का नेपोलियन हमारे कौन माने जाते हैं? समुद्रगुप्त। और भारतीय संस्कृत का स्वर्ण युग किसको माना जाता है? तो गुप्त काल को हमारे भारतीय संस्कृत का स्वर्ण युग माना जाता है। गुप्त काल में सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए तो सोने के सिक्के सर्वाधिक गुप्त काल में जारी किए गए। तो जो सोना धातु था इसका सिक्का गुप्त काल में सर्वाधिक जारी हुआ। और सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के किसके शासनकाल में जारी किए गए, यह कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे।
प्रसिद्ध गुप्त संवत निम्नलिखित में से किस वर्ष में शुरू किया गया था? 319 ईस्वी में प्रसिद्ध गुप्त संवत शुरू किया गया था। इलाहाबाद स्तंभ के शिलालेख में किसकी उपलब्धियां वर्णित हैं? तो इलाहाबाद के स्तंभ के शिलालेख में समुद्रगुप्त की उपलब्धियां वर्णित है। और यह इलाहाबाद का स्तंभ कहाँ पर है? यह मिंटो पार्क, आप जो भी जानते होंगे, मिंटो पार्क में स्थित है। इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख किसने बनवाया था? तो यह हरिसेन ने बनवाया था। फाह्यान किसके शासन के दौरान भारत आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फाह्यान भारत आया था। पंचतंत्र की कथाओं का संकलन किसने किया? तो पंचतंत्र की कथाओं का संकलन ये विष्णु शर्मा ने किया। ये प्रश्न कई बार छोटी परीक्षाओं से लेके बड़ी परीक्षाओं में इसकी चर्चा की गई है। तो आप पंचतंत्र की कथाओं का संकलन विष्णु शर्मा जी ने किया, ये याद रखेंगे। मेघनु मेघदूत जो है इसका लेखक कौन है? तो कालिदास के जो कालिदास जी हैं वो मेघदूत के लेखक हैं। प्राचीन भारत के विख्यात चिकित्सक धन्वंतरी ने अपना परामर्श किसके दरबार में दिया था? तो ये चंद्रगुप्त जो द्वितीय है, जिसको विक्रमादित्य की उपाधि मिली, तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य जो है इसके विख्यात चिकित्सक धनवर धन्वंतरी ने अपना परामर्श इनको अपने दरबार में विशेष स्थान दिया था। बराह मिहिर कौन थे? बराह मिहिर जो थे एक एस्ट्रोनॉमर एस्ट्रोनॉमर थे। तो ये आप जान सकते हैं एस्ट्रोनॉमी किसको कहते हैं? खगोल विज्ञान, ये इसको खगोलविद भी बोल सकते हैं। तो या प्राचीन खगोलविद मान सकते हैं या खगोल विज्ञान मान सकते हैं। बराह मिहिर खगोलविद थे। किसके शासनकाल के दौरान अजंता की गुफाएं निर्मित की गई? तो गुप्त काल जो है, तो जो गुप्त काल है इसके शासनकाल में अजंता की गुफाएं निर्मित की गई। संगम काल में रोमन व्यापार का केंद्र तो अरिकमेडु जो है या संगम काल में रोमन व्यापार का प्रमुख केंद्र है। एलोरा में गुफा एवं शिलोत्कर्णी मंदिर किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? तो एलोरा की गुफा और शिलोत्कर्णी मंदिर हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म और जैनों का प्रसिद्ध माना जाता है। हमने जो आपको अभी एक सीरीज और करवाया है उसमें हमने गुफाओं की चर्चा की है, आप वीडियो में जा सकते हैं, उसमें हमने सिर्फ गुफाओं की चर्चा किया है विथ मैपिंग। उसमें हमने बताया है कि कौन सी गुफाएं किस राज्य में किस जिले में स्थित हैं, किसके शासनकाल से संबंधित है, उसका निर्माण किसने करवाया, कौन-कौन से धर्मों से संबंधित कौन सी गुफाएं या मंदिर हैं।
उसके लिए एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो पहले से ही हमारे चैनल पर मौजूद है, तो उसको आप देख सकते हैं। चोलेश्वर नामक मंदिर का निर्माण किसने किया? चोलेश्वर नामक मंदिर का निर्माण विजयालय ने करवाया। आगे देख लेते हैं, गंगा को उत्तर से दक्षिण ले जाने वाले चोल राजा कौन से थे? तो ये थे राजेंद्र चोल। अब ये आप ये मत समझ लीजिए कि गंगा नदी को उत्तर से दक्षिण ले गए थे। ऐसा माना जाता है कि गंगा जल जो है, गंगा नदी से उन्होंने पानी लिया और जा करके दक्षिण भारत की एक नदी में मिला दिया, तो इससे माना जाता है कि गंगा नदी को वे उत्तर से दक्षिण ले गए। और दक्षिण की गंगा या दक्षिण भारत की गंगा किसे, किस नदी को कहा जाता है? गोदावरी नदी को क्या कहा जाता है? कृष्णा नदी को क्या कहा जाता है? यह आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। कावेरी नदी को किस नाम से जाना जाता है? अब आगे चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। अधिकांश चोलकालीन मंदिर किस देवी देवता को समर्पित है? तो अधिकांश चोलकालीन मंदिर जो है ये हमारे जो भोलेनाथ हैं, महादेव शिव शंकर, इनको समर्पित है। राष्ट्रकूटों की प्रारंभिक राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी थी? तो मान्यखेट जो है यह राष्ट्रकूटों की प्रारंभिक राजधानी हुआ करती थी। एलोरा में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने किया? तो कृष्ण प्रथम ने एलोरा में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण करवाया। एलोरा में प्रसिद्ध शैव मंदिर यानी कि शिव मंदिर का निर्माण करवाया, यही प्रश्न सेम है। राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने एलोरा में कैलाशनाथ मंदिर या प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण करवाया। एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर हैं। हिंदू हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म और जैन धर्म ये तीनों के लिए हैं। इसके लिए हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है जो आपके इसी चैनल पर आपको मिल जाएंगी, आप वहां से देख सकते हैं। सभी गुफाएं उसमें स्थित हैं। महाबलीपुरम के सप्त पैगोडा किसके द्वारा संरक्षित कला के साक्षी हैं? पल्लवों, जो जो पल्लव वंश के राजा हुआ करते थे, तो महाबलीपुरम के सप्त पैगोडा किसके संरक्षित कला के साक्षी हैं? ये पल्लवों के संरक्षित कला के साक्षी हैं। किस पल्लव शासक के शासन काल में पल्लवों और चालुक्यों के बीच लंबा संघर्ष शुरू हो गया था? तो महेंद्र वर्मन प्रथम जो हैं, इन्हीं के शासनकाल में पल्लव और चालुक्य के बीच संघर्ष शुरू हो गया था। पुलकेशिन द्वितीय किसका महानतम शासक था? तो पुलकेशिन द्वितीय जो था या वातापी के चालुक्य वंश का महानतम शासक था।
रवि कीर्ति जो एक जैन थे और जिन्होंने एहोल प्रशस्ति की रचना की थी, इनको किसका संरक्षण प्राप्त था? तो इनको पुलकेशिन द्वितीय का संरक्षण प्राप्त था। तो ये जो रवि कीर्ति हैं, ये जो एक जैन धर्म को मानने वाले थे, तो इन्होंने एक ऐहोल प्रशस्ति की रचना की थी और इनको संरक्षण देने का काम पुलकेशिन द्वितीय ने किया था। और जो पश्चिमी चालुक्य वंश के प्रसिद्ध शासक, इसको पुलकेशिन द्वितीय को ही पश्चिमी चालुक्य वंश का प्रसिद्ध शासक माना जाता है। महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस पल्लव शासक के शासनकाल में हुआ? ए नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल में हुआ। किस चोल शासक ने श्रीलंका के उत्तरी भाग को जीतकर अपने साम्राज्य का एक प्रांत बनाया था? तो राजराज प्रथम ने, जो चोल शासक थे राजराज प्रथम ने श्रीलंका के उत्तरी भाग को जीत करके अपने साम्राज्य का एक भाग बनाया था। उत्तर मेरूर शिलालेख से किसके प्रशासन से संबंधित जानकारी मिलती है? तो इससे चोल प्रशासन की जानकारी मिलती है। किस चोल शासक ने नई राजधानी गंगई कोंड चोलपुरम का निर्माण करवाया? तो ये थे राजेंद्र चोल प्रथम, जिन्होंने गंगई कोंड चोलपुरम का निर्माण करवाया। मंदिर का सबसे लंबा गलियारा कहाँ पर है? तो यह मंदिर का सबसे लंबा गलियारा रामेश्वरम है। रामेश्वरम किस राज्य में है, इसकी चर्चा आप कमेंट बॉक्स में करेंगे। एलोरा में ठोस शैल को काट कर बनाए गए प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण निम्नलिखित में किसके संरक्षण में किया गया? तो राष्ट्रकूट, जो राष्ट्रकूट वंश था, इन्हीं के संरक्षण में प्रसिद्ध कैलाश मंदिर या शैव मंदिर का निर्माण हुआ। और इस निर्माणकर्ता कौन थे? कृष्ण प्रथम। प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर स्थान है राजस्थान में। तो दिलवाड़ा मंदिर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यह जैन धर्म को मानने वाले जो हैं, दिलवाड़ा मंदिर उन्हीं जैन धर्म को मानने वालों के लिए प्रसिद्ध है। चोल राजाओं का शासन था तमिलनाडु पर। तो चोल राजाओं का शासन किस राज्य पर था? तमिलनाडु पर था। प्राचीन चोल साम्राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? उरईपुर। तो जो उरईउर है, इन्हीं पर प्राचीन चोल साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी। द्वितीय पांड्यन साम्राज्य के प्रमुख माप का उल्लेख किसमें किया गया है? तो यह थलवाईपुरम तांबे की प्लेट जो हैं, इन्हीं पर द्वितीय पांड्यन साम्राज्य के भूमि माप का उल्लेख किया गया है। पुस्तक कथा सरित सागर किसने लिखी थी? तो पुस्तक कथा सरित सागर जो है ये सोमदेव ने लिखी है। विक्रमांक देव चरित्र के लेखक कौन थे? तो विक्रमांक देव चरित्र के लेखक जो हैं ये बिल्हण थे।
हर्ष चरित्र के लेखक कौन थे? ये पेपर में कई बार पूछा गया है। बाणभट्ट जो हैं ये हर्षचरित्र के लेखक हैं। इसका शॉर्ट वीडियो भी यूट्यूब पर पड़ा हुआ है। हमारे जो शॉर्ट जो शॉर्ट वीडियो का प्लेलिस्ट है उसमें आप देख सकते हैं। एक महान रोमानी नाटक कादम्बरी का लेखक कौन था? वो भी बाणभट्ट थे। तेरहवीं शताब्दी में राजस्थान के माउंट आबू में स्थित दिलवाड़ा मंदिर किसने बनवाया? तो ये तेजपाल ने बनवाया। और यह मंदिर किसको समर्पित है? तो यह जैन धर्म को मानने वाले जो हैं उनको समर्पित है। खजुराहो का मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो खजुराहो जो मंदिर है इसका निर्माण चंदेल राजपूत शासकों ने करवाया। मिहिर भोज राजपूतों ने किस कुल से संबंधित हैं? तो मिहिर भोज जो राजपूत है यह प्रतिहार वंश से संबंधित हैं। और प्रतिहार वंश का महानतम राजा कौन हुआ? तो मिहिर भोज यानी कि भोज। तो मिहिर भोज जो राजा थे यह प्रतिहार वंश के महानतम राजाओं में शामिल हैं। ह्वेनसांग किसके शासनकाल के दौरान भारत आया था? तो ह्वेनसांग जो है यह हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान भारत आया था। और हर्षवर्धन के शासनकाल में ही पांचवी बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया। आगे हमारा है, उस चीनी यात्री का नाम क्या था जो हर्षवर्धन के दरबार में आया था? तो उस चीनी यात्री का नाम है ह्वेनसांग। ह्वेनसांग जो है यह हर्षवर्धन के दरबार में आया था और ह्वेनसांग जो है ये चीनी यात्री था। प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स नामक नाम किसे प्रदान किया गया? तो इसे ह्वेनसांग को प्रदान किया गया। इसको राजकुमारों का जो माना जाता है ये, क्योंकि ये बहुत टहलता हुआ था, तो प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स इसको नाम दिया गया ह्वेनसांग को। भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? तो हमारे बिहार राज्य में नालंदा विश्वविद्यालय स्थित है। श्रृंगेरी, बद्रीनाथ, द्वारका और पुरी में जो चार मठ स्थापित किए गए थे, इसकी जो स्थापित किए गए तो ये किसके द्वारा किए गए? तो आदि शंकराचार्य। अभी हाल ही में प्रधानमंत्री जी के द्वारा आदि शंकराचार्य की मूर्ति जो है कहाँ पे स्थापित की गई है? एक करंट का प्रश्न है, आप कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर देंगे, हम ऐसी उम्मीद करते हैं कि आदि शंकराचार्य की जो मूर्ति अभी हाल ही में स्थापित की गई है वह किस राज्य में कहाँ पर स्थापित की गई है। अद्वैत दर्शन के मुख्य प्रतिपादक कौन थे? तो ये शंकराचार्य थे। नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? तो यह मुहम्मद बिन बख्तियार खिलजी था, जो किसका सेनापति था?
तो यह सेनापति किसका था? आपको अगर जिसने इतिहास पढ़ा है उनको तो पता ही होगा कि मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी जो है, जो इसने नालंदा विश्वविद्यालय को आग लगा दी थी, तो यह आक्रमणकारी कौन था? तो यह आक्रमणकारी मोहम्मद बिन खिलजी था। हर्षवर्धन को किसने पराजित किया? तो हर्षवर्धन को पुलकेशिन द्वितीय ने पराजित किया। हर्षवर्धन का समकालीन जो दक्षिण भारतीय शासक था तो पुलकेशिन द्वितीय था। तो पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को युद्ध में हराया भी था। हर्षवर्धन की आरंभिक राजधानी कहाँ थी? तो थानेश्वर जो है हर्षवर्धन की आरंभिक राजधानी थी। 738 ईस्वी में अरबों को पराजित किया था। तो अरबों को पराजित करने वाले कौन थे? प्रतिहार वंश के थे। कोणार्क मंदिर के देवता किसको माना जाता है? तो सूर्य देवता को कोणार्क मंदिर का देवता माना जाता है। सांची का स्तूप, जो सांची का महान स्तूप है, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश में सांची का जो है स्तूप स्थित है। कलिंग शासक खारवेल ने संरक्षण दिया। तो कलिंग शासक जो है इसने जैन धर्म को संरक्षण दिया। सिंह पर जो सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले अरब सेना के सेनापति का नाम बताइए। अब हमारा देखिए शुरू हो गया है मुस्लिम आक्रांताओं का आक्रमण। तो जो हमारा सिंध प्रांत है पश्चिम में, तो इस सिंध पर सबसे पहले विजय प्राप्त करने वाला कौन था? मुहम्मद बिन कासिम था। और यह कब आया था? तराइन की दूसरी लड़ाई में पृथ्वीराज को किसने पराजित किया? तो यह मोहम्मद गोरी ने पराजित किया। पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने किस युद्ध में हराया था? तराइन के युद्ध में। और तराइन का प्रथम जो युद्ध था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन के युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को युद्ध में हराया था। अब हमने जैसे मोहम्मद गोरी की चर्चा की, अभी हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था कि बख्तियार खिलजी जो है वो जिसने नालंदा विश्वविद्यालय को जलाया था, वो किसका गुलाम था या किसके आदेश पर उसने जलाया था? तो उसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में देने के लिए बोले थे, तो अभी तक किसी का उत्तर नहीं आया है। किस लड़ाई ने मोहम्मद गोरी के लिए दिल्ली क्षेत्र खोल दिया? तो तराइन की दूसरी लड़ाई के लिए मोहम्मद गोरी ने दिल्ली का क्षेत्र खोल दिया। तो दिल्ली सुल्तान जो शासक कब प्रारंभ हुआ? तो 1206 ईस्वी से दिल्ली में सुल्तान शासक की शुरुआत हो गई।
अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। कुतुब मीनार किस प्रसिद्ध शासक ने पूरा करवाया था? तो जो कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक जो कुतुब मीनार बनवा रहा था तो उसकी मृत्यु हो गई और उसका जो कुतुब मीनार है उसको पूरा करवाया तो इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार को पूरा करवाया, इसलिए इसका श्रेय की दिया जाता है इल्तुतमिश को। दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? तो बलबन जो है, जिसको बहुत ही क्रूर सुल्तान माना जाता है, तो ये नासिरुद्दीन का प्रधानमंत्री था। तो दिल्ली सल्तनत का उद्धारक किसको माना जाता है? तो दिल्ली सल्तनत का उद्धारक जो है इल्तुतमिश था। आगे चल के इल्तुतमिश की पुत्री ही रजिया सुल्तान पहली महिला शासक बनेगी। नियमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो यह था इल्तुतमिश। चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था? तो इल्तुतमिश जो था, तो इल्तुतमिश के शासनकाल में चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया। आगे हमारा है, प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नवरोज का प्रवर्तन किसने किया? तो बलबन जो है, नवरोज त्यौहार जो मनाया जाता है, तो इसका जो फारसी त्यौहार है इसका शुरुआत किसने किया? बलबन ने। चहलगामी और फोर्टी के रूप में विख्यात जो टर्की सामंत थे, इनकी शक्ति को भंग करने का प्रथम जो भंग किया तो प्रथम दिल्ली सुल्तान कौन था? तो बलबन था। बलबन ने सामंतों की शक्ति को भंग किया। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो इल्तुतमिश, जिसको अल्तमस कहा जाता है, तो इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान। वे दो वंशज कौन थे जिन्होंने खिलजी शासकों से तत्काल पहले और बाद में शासन किया था? तो गुलाम वंश और तुगलक वंश। दो वंश, एक खिलजी जो गुलाम वंश आया, उसके बाद आया खिलजी वंश, उसके बाद आया तुगलक वंश। तो वही पूछा तो खिलजी शासकों से तत्काल पहले और बाद में, तो खिलजी वंश के तत्काल पहले गुलाम वंश था और खिलजी वंश के तत्काल बाद में तुगलक वंश था। जब इतिहास में आपको डिटेल पढ़ाया जाएगा तो उसमें सभी वंशों की जानकारी दी जाएगी। अभी तो ये हमारा ONELINER क्वेश्चन चल रहा है। दिल्ली के खिलजी सुल्तान थे, तो तुर्क सुल्तान जो थे एक खिलजी सुल्तान थे। स्वयं को दूसरा सिकंदर या सिकंदर ए सानी कहने वाला सुल्तान कौन था? तो यह था अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी आप जानते ही हैं।
सल्तनत वंश की विशालतम अस्थायी सेना जिसकी, जिसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया जाता था, तो यह किसके द्वारा बनाई गई थी? तो यह अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनाई गई थी। मलिक काफूर किसका जनरल था? तो मलिक काफूर जो था ये अलाउद्दीन खिलजी का जनरल था। मदुरई तक सफलतापूर्वक बढ़ने वाला दिल्ली का जनरल कौन था? मलिक काफूर, जिसने दक्षिण भारत पर चढ़ाई की थी। दक्षिण विजय करने का मिशन अलाउद्दीन खिलजी ने किसे सौंपा? मलिक काफूर को सौंपा था, अभी हमने बताया आपको। बाजार विनिमय प्रणाली प्रारंभ की गई, तो प्रारंभ की गई अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बाजार विनिमय प्रणाली आरंभ की गई। वह सुल्तान कौन था जिसके खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया? अलाउद्दीन खिलजी ने। किस कारण से मोहम्मद बिन तुगलक को असफल व्यक्ति माना जाता है? क्योंकि वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था, इसलिए मोहम्मद बिन तुगलक को असफल व्यक्ति माना जाता है, जिसको आप जानते ही हैं सनकी सुल्तान, पागल सुल्तान माना कहा गया है, जबकि यह बहुत ही पढ़ा लिखा सुल्तान था। जितने भी शासक हुए हैं दिल्ली सल्तनत में, उसमें सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा शासक मोहम्मद बिन तुगलक था, लेकिन इसने इतने इतने फैसले जो लिए उसको लागू करने में इतनी ज़्यादा गलतियां हो गई, तो इसको असफल सुल्तान माना गया। वर्तमान दौलताबाद, जहां मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से राजधानी को स्थानांतरित किया था, किसके समीप स्थित है? औरंगाबाद। जब मैप में, मैप द्वारा हम आपको इतिहास की जानकारी देंगे तो औरंगाबाद की जानकारी आपको मिलेगी, किस कैसे इस जिसको मतलब मोहम्मद बिन तुगलक जिसको एम बी टी कहा जाता है, तो इसको सनकी सुल्तान किस लिए कहा जाता है कि इसने जो दिल्ली से राजधानी को दौलताबाद ट्रांसफ़र किया तो उसमें कितने लोगों की जानें चली गईं, और उसके बाद फिर ये सनकी पागल इसने फिर दौलताबाद से राजधानी फिर दिल्ली लेके आया। ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन था? तो ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला सुल्तान था फिरोज तुगलक। भारत में चमड़े की प्रतीक मुद्रा किसने प्रारंभ की? तो भारत में चमड़े की प्रतीक मुद्रा किसने प्रारंभ की? मोहम्मद बिन तुगलक ने। या भी इसीलिए इसके लिए भी इसको मतलब फ्लॉप माना जाता है। मनियारों का राजकुमार, इसको मोहम्मद बिन तुगलक को ही माना जाता है। कुतुब मीनार को जैसे हम आज देखते हैं, अंततः पुनर्निर्माण किसने किया था? फिरोज तुगलक ने, जो इसका ऊपर का सबसे अंतिम बना है, सबसे ऊपरी हिस्सा, उसको फिरोज तुगलक के द्वारा बनवाया गया है।
किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक शासन किया? तो तुगलक वंश के सुल्तानों ने दिल्ली सल्तनत पर सबसे ज़्यादा समय तक शासन किया। यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? तो ये मोरक्को का यात्री था। मोरक्को आप कहाँ पे है मैप में देखकर बताएंगे, नहीं तो हम तो बता ही देते हैं। यह अफ्रीका का एक देश है मोरक्को। तो आप कमेंट बॉक्स में यही बता दीजिए। तो जो अफ्रीका महाद्वीप है, तो यह जो महाद्वीपों का जो सीरीज है कि सबसे बड़ा महाद्वीप, सबसे छोटा महाद्वीप, अगर हम क्रम वाइज देखेंगे तो अफ्रीका कौन से नंबर पे, नौ, कौन से नंबर का महाद्वीप है, तो ये आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में इब्न बतूता भारत आया था। लोदी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोदी था। दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल कब समाप्त हुआ? तो 1526 में। तो 1526 किस लिए प्रसिद्ध है? तो 1526 में लोदी वंश का समाप्ति करके उस पर मुगल वंश की स्थापना करने वाला बाबर आ गया था, जो अपने पुत्र हुमायूं के लेकर के दिल्ली सल्तनत पर आक्रमण किया और दिल्ली को अपने कब्जे में ले लिया, जिसमें अंतिम लोदी वंश का सफाया कर दिया। तो दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश लोदी वंश है, जिसका सफाया करके जो है बाबर ने गुलाम वंश की स्थापना की। अब हम देख लेते हैं सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय है। जैसे पीर बाबा के नाम से आप लोग जानते हैं कि पीर, तो जो सूफियों के गुरु हैं उन्हीं को पीर कहा जाता है। तो इस सूफी परंपरा में गुरु जो होते हैं उनको पीर कहा जाता है। तो आप ग्रामीण में जानते हो कि तो उनको पीर बाबा कहते हैं। सूफी आंदोलन जो है मूलतः कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो ये पर्सिया, जो आज का फारस है, जिसको वर्तमान में ईरान के नाम से जाना जाता है, तो पर्सिया को सूफी आंदोलन का प्रारंभ माना जाता है। सूफी आदेशों को किस नाम से जाना गया? तो सूफी आदेश जो हैं इनको सिलसिला नाम से जाना गया। भक्ति एवं सूफी आंदोलन के संतों का योगदान क्या था? तो भक्ति एवं सूफी आंदोलन के संतों का योगदान था धार्मिक सद्भाव। भक्ति प्रचारक शंकर देव ने प्रादेशिक भाषाओं में किसका उपयोग करके उसे लोकप्रिय बनाया था? तो असमिया, जो असमिया भाषा थी, इसको भक्ति प्रचारक शंकर देव ने लोकप्रिय बनाया।
शिवाजी के समसायिक मराठा संत का नाम क्या था? तो शिवाजी के समकालीन कौन थे संत? संत तुकाराम। ये परीक्षा में पूछा गया है। अभी जो पिछले वर्ष यूपी पेट की परीक्षा हुई थी उसमें संत तुकाराम पूछा गया था शिवाजी के समकालीन कौन से मराठा संत हुआ करते थे, तो उसमें संत तुकाराम ऑप्शन ए पर था। तो यही प्रश्न पूछा गया था। एनालेट्स पवित्र ग्रंथ एक है कन्फ्यूशवाद, जिसको आप कन्फ्यूशियस धर्म मानते हैं, जो कि चीन चीन इसके लिए काफ़ी ज़्यादा विवादित रहता है कि कन्फ्यूशियस धर्म को बढ़ावा देता है चीन। विजयनगर राज्य की स्थापना किसने की? तो विजयनगर राज्य की स्थापना संगम वंश ने की। और विजयनगर की स्थापना करने का श्रेय किसको जाता है? हरिहर और बुक्का दो भाइयों को जाता है। विजयनगर के शासकों ने प्रोत्साहित किया तमिल, तेलुगु और संस्कृत को। तो तमिल, तेलुगु और संस्कृत भाषा को विजयनगर के शासकों ने जो है प्रोत्साहित किया। गोवा में महत्वपूर्ण किलों को बहमनियों से छीनने वाला प्रथम विजयनगर शासक कौन था? त्या थे हमारे हरिहर द्वितीय। 1420 में विजयनगर साम्राज्य में आने वाले इटली के यात्री का क्या नाम था? निकोलो डी कोंटी। यह एग्जाम में पूछा गया है, आप याद रख सकते हैं। कृष्णदेव राय ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो कृष्णदेव राय की एक पुस्तक है आमुक्त माल्यदा पुस्तक। तो ये पुस्तक किसने लिखी है? कृष्णदेव राय ने लिखी है। आगे देखते हैं, तेलुगु कृति आमुक्त माल्यदा का लेखक कौन थे? तो यह कृष्णदेव राय थे। अभी हमने ऊपर आपसे चर्चा किया। प्रश्न पूछने का तरीका अलग अलग था, इसलिए इसमें आपने मतलब जो हमारे जो प्रिंटर जो टाइपराइटर थे उन्होंने टाइप कर दिया है उस उस प्रकार से कि किस प्रकार से प्रश्न पूछा गया है। तो तेलुगु कृत आमुक्त माल्यदा का लेखक कौन है? एक कृष्णदेव राय हैं। और यही प्रश्न दूसरी तरीके से पूछा गया, आमुक्त माल्यदा किसका कार्य है? तो यह कृष्णदेव राय का है। विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल कहते हैं, तो यह हम्पी नग, जो है हम्पी को ही विजयनगर का मध्यकालीन नगर मानते हैं। तालीकोटा का प्रसिद्ध लड़ाई कब हुई थी? तो 1565 ईस्वी में तालीकोटा का प्रसिद्ध युद्ध हुआ था, जिसको किस नाम से जाना जाता है? आप कमेंट बॉक्स में बताना चाहें तो बता सकते हैं, नहीं तो हम बता ही दे रहे हैं। तालीकोटा का युद्ध को राक्षस तांगड़ी का भी युद्ध माना जाता है, तो इसका दूसरा नाम राक्षस तांगड़ी का युद्ध कहा जाता है। एक नाम और है, उसका नाम आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे।
मरमर बीत से गोल गुंबज का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया था? तो मुहम्मद आदिल शाह द्वितीय के द्वारा गोल गुंबज का निर्माण करवाया गया। और गोल गुंबज स्थित कहाँ पर है? तो ये बीजापुर में स्थित है। बीजापुर अपने किस चीज़ के लिए जाना जाता है? तो ये गोल गुंबज के लिए जाना जाता है। प्रश्न किस प्रकार से पूछा गया है, इन सब की व्याख्या आप देख सकते हैं। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? तो ये राणा कुंभा ने बनवाया। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ जो है राणा कुंभा ने बनवाया। बहमनी राज्य का प्रथम संस्थापक कौन था? तो बहमनी राज्य का संस्थापक अलाउद्दीन बहमन शाह था, जिसको जफर खान के नाम से जाना गया। सुविख्यात कोहिनूर हीरा किस खान से निकला था? तो ये गोलकुंडा की खान से निकला। और ये गोलकुंडा किस स्थान पर है? कर्नाटक। भारत का प्रथम मुगल बादशाह कौन था? तो प्रथम मुगल बादशाह बाबर था, जिसने 1526 ईस्वी में लोदी वंश को समाप्त करके मुगल वंश की नींव रखी। पानीपत की पहला पहली लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई? तो पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में लड़ी गई, जिसमें बाबर ने दिल्ली में दिल्ली सल्तनत को समाप्त करके मुगल वंश की स्थापना की। बाबर ने तुजुक ए बाबरी नामक अपने संस्मरण किस भाषा में लिखे थे? थे तुर्की भाषा में बाबर ने तुजुक ए बाबरी लिखा। भारत में सबसे पहले तोपखाने का प्रयोग किसने किया? तो बाबर ने किया। खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा पराजित किया जाने वाला राजदूत कौन था? राणा सांगा। तो खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा पराजित कौन हुआ? राणा सांगा हुआ। बाबर की मृत्यु कहाँ पे हुई? तो आगरा में हुई। दिल्ली के परा दिल्ली में जो पुराना किला का निर्माण किस शासनकाल में हुआ था? तो हुमायूं के शासनकाल में पुराना किला का निर्माण हुआ। ये पुराना किला पुराना किला किसने बनवाया? तो पुराना किला बनवाया हुमायूं ने। दिल्ली में पुराना किला का निर्माण जो है हुमायूं के शासनकाल में मतलब हुआ था, लेकिन पुराना किला बनवाया किसने? तो ये शेरशाह ने बनवाया था। शेरशाह सूरी आप जानते हैं, जिसने हुमायूं को खदेड़ दिया था और दिल्ली की सत्ता से बेदखल करके दिल्ली पर सूर जो मतलब सूर वंश की स्थापना की थी। 1540 में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया? तो कन्नौज का जो युद्ध है उसमें हुमायूं को शेरशाह सूरी ने दौड़ा करके भारत से बाहर कर दिया था। हुमायूं को किस लड़ाई में पराजय के बाद भारत से भागना पड़ा? ऊपर अभी चर्चा हुई कन्नौज के युद्ध से। कन्नौज का युद्ध किस वर्ष में लड़ा गया था? 1540 में लड़ा गया था। दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया? तो हाजी बेगम ने बनवाया। आगे हमारा देख लेते हैं, आगे कौन सा प्रश्न है। मेधावी राजस्व अधिकारी टोडरमल किसके अधीन सेवा की थी? तो ये शेरशाह के अधीन सेवा दी थी। कालानौर में राज्याभिषेक के समय अकबर की आयु कितनी थी? तो पंद्रह वर्ष की आयु में अकबर सम्राट घोषित हुआ। जब हुमायूं की मृत्यु हो गई पंद्रह सौ छप्पन में, तब जाके पंद्रह वर्ष की आयु में कलानौर में राज्याभिषेक हुआ अकबर का। महाभारत का फारसी अनुवाद किसने किया था? तो ये बदायूनी ने महाभारत का फारसी में अनुवाद किया। और रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया? तो बदायूनी ने ही किया। अकबर ने पंचमहल का निर्माण जो खंभों के लिए विख्यात है कहाँ किया था? तो फतेहपुर सीकरी में किया। वह प्रसिद्ध जैन विद्वान कौन था जिसका अकबर बहुत सम्मान करता था? हरि और विजय। तो ये प्रसिद्ध जैन विद्वान हुआ करते थे जिनका अकबर बहुत ही सम्मान किया करता था। दीन ए इलाही बनाने का मूल उद्देश्य क्या था? विश्व बंधुत्व को बढ़ावा देना। तो दीन ए इलाही एक नया धर्म बनाया था अकबर ने, जिसका उद्देश्य था विश्व बंधुत्व को बढ़ावा देना, जिसमें सभी धर्म समभाव की बात की गई थी। आईने अकबरी पुस्तक अबुल फजल की है। परीक्षा में कई बार पूछा गया है, आईने अकबरी पुस्तक का लेखक आलू अबुल फजल था। हमारा जो प्लेलिस्ट में शॉर्ट वीडियो का जो प्लेलिस्ट है उसमें आप देख सकते हैं, उसमें इन सब की चर्चा आपको मिल जाएगी। अकबरनामा किसने लिखा था? तो इसके रचनाकार भी अबुल फजल हैं। हल्दी घाटी की लड़ाई किन के बीच लड़ी गई थी? हल्दी घाटी की लड़ाई महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हल्दी घाटी की लड़ाई हुई थी। मुगल शासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? तो मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी व्यवस्था अकबर ने प्रारंभ किया था। मनसबदारी प्रणाली जो है ये किसने प्रारंभ की? अभी हमने ऊपर देखा अकबर ने शुरुआत किया। फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने किया? अकबर ने करवाया। अकबर अपना धार्मिक विचार, अकबर ने अपना धार्मिक जो जो है अपना धार्मिक विचार कहाँ करता था? तो इबादत खाना बनवाया था, वहाँ पे धार्मिक विचार विमर्श करता था।
प्रयाग नगर को इलाहाबाद या अल्लाह का नगर किसने बनाया? तो अकबर ने प्रयागराज को, जो पहले इसकी नाम प्रयाग था, इसको इलाहाबाद या इलाहाबाद या अल्लाह का नगर नाम दिया गया। लेकिन वर्तमान में हमारी जो वर्तमान की सरकार है तो इसको फिर से प्रयागराज के नाम से संबोधित किया गया। अब इसका हमारा इलाहाबाद का वर्तमान नाम प्रयागराज हो गया है। अकबर के आरंभिक दिनों में उसका रीजेंट कौन था? तो बैरम खान। तो बैरम खान ही इसका संरक्षक था। इसी के संरक्षक में अकबर को मतलब रा, राजा बना था। वही देखिए आगे प्रश्न भी पूछा गया है, अकबर का अभिरक्षक कौन था? तो अकबर का अभिरक्षक था बैरम खान। जब्ती प्रणाली के अंतर्गत वास्तविक उत्पादन का कितना अंश राज्य की मांग के रूप में निर्धारित किया गया था? तो एक तिहाई। तो एक तिहाई हिस्सा जो है वो राज्य के रूप मांग के रूप में निर्धारित किया गया था। तो जितना उत्पादन होगा उसका एक तिहाई राज्य के कोटे में जाएगा। अकबर का प्रसिद्ध राजस्व मंत्री कौन था? तो ये था टोडरमल। दर, अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का मूल नाम क्या था? तो रामतनु पांडे। तानसेन का मूल नाम रामतनु पांडे था, जो कि अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतकार के रूप में रहते थे। अकबर के एकमात्र किस दरबारी ने दीन ए इलाही को स्वीकार किया? तो बीरबल जो थे, इन्होंने दीन ए इलाही धर्म को स्वीकार किया था। जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? तो उस समय मुगल बादशाह अकबर था। और जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था तो अकबर था। तो जो पहला पत्र आया था तो अकबर के नाम पे ही आया था। लेकिन जब पत्र जब यहाँ पहुँचा तो उसके पहले ही अकबर की मृत्यु हो गई थी। और वह पत्र जो किसके दरबार में आया था? तो जहांगीर के दरबार में अकबर के नाम का पत्र इंग्लैंड से आया था। किसके शासनकाल में तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी? तो अकबर के शासनकाल में तुलसीदास ने रामचरितमानस रामचरितमानस की जो है रचना की। तुलसीदास ने रामचरित किसके शासनकाल में लिखी? वही प्रश्न दोबारा पूछा गया था पेपर में, अकबर ने लिखी। जहांगीर का अर्थ क्या है? जहांगीर का अर्थ है विश्व विजेता। चित्रकारी किसके शासनकाल के दौरान अपने उच्चतम स्तर पर पहुंची? तो जहांगीर के शासनकाल के दौरान चित्रकारी अपने उच्चतम स्तर पर पहुंची। किस मुगल बादशाह ने तंबाकू के प्रयोग का निषेध किया? तो जहांगीर ने तंबाकू के प्रयोग का निषेध किया। किस मुगल शहंशाह ने मुगल राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? तो शाहजहां ने मुगल राजधानी आगरा से दिल्ली को स्थानांतरित किया।
शाहजहां का प्रसिद्ध तख्ते ताउस सत्रह सौ उनतालीस में कौन ले गया? तो फारस का जो आक्रामक था नादिर शाह। नादिर शाह जब इसने भारत पर आक्रमण किया तो जो तख्ते ताउस था तो इसने दिल्ली पर जब आक्रमण किया तो तख्ते ताउस और उसी के साथ कोहिनूर हीरा भी नादिर शाह ले गया। औरंगजेब के बाद उसका कौन सा बेटा बहादुर शाह के नाम से भारत का सम्राट बना? तो यह बहादुर शाह मुहम्मद मुअज्जम जो था वह बहादुर शाह के नाम से भारत का अगला सम्राट बना। यहीं से उत्तर मुगल काल की शुरुआत हो जाती है, क्योंकि औरंगजेब के बाद से जितने भी शासक हुए सब बहुत ही लपड़ झंगुआ टाइप के शासक हुए। तो मुगल शासकों की दरबारी या अदालती भाषा थी फारसी थी। भारत में बीबी का मकबरा या कहाँ पर है? औरंगाबाद में। और किसने बनवाया? तो बीबी का मकबरा बनाया औरंगजेब ने। जैसे पूछा गया है ताजमहल किसके द्वारा बनवाया? तो शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज के लिए बनवाया था। तो उसी तरीके से औरंगजेब ने अपनी पत्नी के लिए बीबी का मकबरा बनवाया औरंगाबाद। और औरंगाबाद कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। शेरशाह द्वारा निर्मित ग्रैंड ट्रंक रोड पंजाब को किसके साथ जोड़ती थी? तो पूर्व बंगाल को जोड़ती थी, जिसको जीटी रोड कहा जाता है, जो इलाहाबाद से होकर गुजरती है, उसी की चर्चा हो रही है। शेरशाह की मृत्यु कहाँ लड़ते हुई थी? कालिंजर दुर्ग में शेरशाह की मृत्यु लड़ते हुई। नाना फडणवीस का मूल नाम क्या था? तो नाना फडणवीस का मूल नाम बालाजी जनार्दन भानु था। शिवाजी के गुरु कौन थे? तो रामदास जो थे वे शिवाजी के गुरु थे। उस मराठा राजा का नाम बताइए जो औरंगजेब से बहादुरी से लड़े। तो शिवाजी हमारे थे, जिन्होंने औरंगजेब की नाक में दम कर दिया था। आगे देख लेते हैं, छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने किसको भेजा? तो औरंगजेब ने राजा जय सिंह को शिवाजी को हराने के लिए भेजा। शिवाजी को पकड़ने के लिए औरंगजेब द्वारा किस जनरल को भेजा गया? तो जनरल था शाइस्ता खान। शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा? तो दो बार। 1700 ईस्वी में राजा राम की मृत्यु के बाद मराठों ने मुगलों के विरुद्ध उसकी वीर पत्नी, तो उसका नाम क्या था जिसने नेतृत्व जारी रखा? तो ताराबाई। जब राजा राम की मृत्यु हो गई तो राजा राम की पत्नी ताराबाई ने मराठों का नेतृत्व किया और मुगलों के विरुद्ध अपनी कार्यवाही जारी रखी। शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो 1674 में शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था।
आगे हम देख लेते हैं, आगे हमारा है शिवाजी के राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो शिवाजी के राज्य की राजधानी जो थी ये रायगढ़ थी। यूरोपियन शक्ति पहचानिए जिसने शिवाजी ने तोपे और गोला बारूद प्राप्त किया। तो शिवाजी जो गोला बारूद प्राप्त किए थे तो फ्रांसीसियों और पुर्तगालियों तथा अंग्रेजों से शिवाजी ने शिवाजी शिवाजी ने तोपे और गोले बारूद प्राप्त किए। नाना साहब के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? तो नाना साहब के नाम से बालाजी बाजीराव प्रसिद्ध हैं। आगे देखते हैं, जिस समय 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई अहमद शाह अब्दाली के नेतृत्व में मराठों को हराया गया, उस समय दिल्ली का शासक कौन था? तो शाह आलम द्वितीय उस समय दिल्ली का शासक था, जिसने पानीपत की लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली का साथ दिया और मराठों को करारी हार झेलनी पड़ी, जिसके बाद से मराठे उबर नहीं पाए। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कौन सी संधि द्वारा समाप्त हुआ था? तो सालबाई की संधि द्वारा प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध समाप्त हुआ। पेशवा प्रथा ब्रिटिश द्वारा किस पेशवा के काल में समाप्त की गई? तो बाजीराव द्वितीय के काल में ब्रिटिश द्वारा पेशवा के काल की समाप्ति घोषित की कर दी गई। अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का नाम क्या है? तो फोर्ट विलियम दुर्ग जो है वही उसी को कलकत्ता में फोर्ट विलियम को अंग्रेजों द्वारा स्थापित किया गया था। अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की? सूरत में। भारत में डच द्वारा सबसे पहला प्रारंभिक उपनिवेश कहाँ पर था? मसूलीपट्टनम में। तो मसूलीपट्टनम में डचों का प्रारंभिक उपनिवेश था। सोलह में मुगलों द्वारा भारत में किस स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने और फैक्ट्री बनाने की अनुमति दी गई? तो कासिम बाजार में मुगलों द्वारा बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने और फैक्ट्री बनाने की अनुमति दी गई। अंग्रेज शासक जो चार्ल्स द्वितीय है, इसका किसकी राजकुमारी से विवाह करने के लिए बंबई दहेज में दिया गया था? तो इसको पुर्तगाल राजकुमारी जो थी कैथरीन, तो पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन थी, इनको अंग्रेज शासक चार्ल्स द्वितीय से विवाह करने के लिए बंबई को दहेज में मिला था। भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज का श्रेय किसको जाता है? तो पुर्तगालियों को जाता है। तो पुर्तगालियों ने भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी।
पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा का कालीकट आने पर भव्य स्वागत करने वाला भारतीय राजा का नाम बताइए। तो जमोरिन, वहाँ की जो एक राजा की उपाधि होती थी जमोरिन, उन्हीं को बोला जाता है। राजा का नाम क्या था इससे मतलब नहीं है, लेकिन जो परीक्षा में पूछा जाता है वो जमोरिन ही पूछा जाता है। तो वास्को डी गामा का स्वागत करने वाले जो जमोरिन थे, इन्होंने कालीकट के बंदरगाह पर जो पुर्तगाल से यात्री वास्को डी गामा आया था उसका स्वागत किया था। केप ऑफ गुड होप के रास्ते भारत तक समुद्री रास्ते की खोज किसने की? तो वास्को डी गामा ने केप ऑफ गुड होप के रास्ते भारत तक के जो है समुद्री यात्री जो समुद्री रास्ते की खोज की थी। भारत में सबसे पहले आने वाले और सबसे बाद से जाने वाले कौन थे? तो पुर्तगाली जो थे ये हमारे भारत में सबसे पहले आए और सबसे बाद में सत्रह सौ इकसठ में इनको खदेड़ा गया, तब जाकर ये गए। सत्रह सौ इकसठ हमने लिख दिया है। उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ इकसठ में इनको धक्के मार करके भारत से बाहर किया गया। भारत में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव रखने वाले महानतम पुर्तगाली गवर्नर कौन थे? तो ये अल्बुकर्क थे। गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो सोलह सौ निन्यानवे में गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई। तो खालसा पंथ वंश जो है, खालसा पंथ की स्थापना किसने की? तो गुरु गोविंद सिंह जी द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई। अकाल तख्त का निर्माण किसने करवाया था? तो अकाल तख्त का निर्माण गुरु हरगोबिंद जी ने करवाया था। गुरु नानक जी का जन्म स्थान कहाँ पर माना जाता है? तो तलवंडी में गुरु नानक देव का जन्म स्थान है। गुरु नानक जी का उत्तराधिकारी कौन है? तो गुरु अंगद देव जो हैं वे गुरु नानक के उत्तराधिकारी हैं। गुरु जो सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा तो वे कौन थे? तो गुरु अर्जुन देव जी थे। इन्होंने सिख गुरु जो थे गुरु अर्जुन देव, इन्होंने सच्चा बादशाह कहा। रणजीत सिंह की राजनीतिक राजधानी लाहौर थी। किस नगर को उनकी धार्मिक राजधानी कहा जाता है? तो उनकी धार्मिक राजधानी अमृतसर को कहा जाता है। जिन्होंने अमृतसर में जो मंदिर है, हर मंदिर, उसी पर इन्होंने गुंबद को स्वर्ण गुंबद में तब्दील करवाया, उसी नाम से इनको स्वर्ण मंदिर कहा गया। किस गवर्नर जनरल ने रोपड़ में रणजीत सिंह का बड़े सम्मान के साथ स्वागत किया था? तो विलियम बेंटिक ने जो है रणजीत सिंह का बड़े सम्मान के साथ स्वागत किया। अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन था? तो सादत खान था। तो जो अवध राज्य की स्वायत्त संस्थापक माना जाता है वो सादत खान को माना जाता है।
सरकार का कंपनी से सम्राट को अंतरण लॉर्ड कैनिंग द्वारा 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को कहाँ घोषित किया था? तो इलाहाबाद में। तो जो कैनिंग को सम्रा जो सर कंपनी से सम्राट को जिस किसने घोषित किया था? तो कैनिंग ने इलाहाबाद में सरकार जो कंपनी थी कि कंपनी अब समाप्त हो रही है और अब सम्राट भारत पे शासन करेंगे। दूसरे एंग्लो मैसूर युद्ध में गवर्नर जनरल कौन था? तो वारेन हेस्टिंग था। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो मैसूर का शासक था टीपू सुल्तान। ब्लैक होल त्रासदी की घटना कहाँ पर घटी थी? तो एक कलकत्ता में घटी थी। तो ब्लैक होल त्रासदी क्या है? तो इसमें था कि 146 जो अंग्रेज सैनिक थे इनको एक कमरे में बंद कर दिया गया और जिसमें से लगभग 123 अंग्रेजों की मृत्यु हो गई, जिसमें तो 23 जिंदा बचे थे। उसी को ब्लैक होल त्रासदी की घटना कहा गया। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ किसने विश्वासघात किया? तो मीर जाफर ने सिराजुद्दौला के साथ विश्वासघात किया और अंग्रेजों का साथ दिया। तो सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी युद्ध के युद्ध में अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हरा दिया। प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब था सिराजुद्दौला। प्लासी की लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? तो प्लासी की लड़ाई जो है ये सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के मध्य लड़ी गई थी। तो जो प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में हुई थी तो अंग्रेजों की तरफ से नेतृत्व किसने किया? तो नेतृत्व किया रॉबर्ट क्लाइव ने। और पुर्तगाली संस्कृत के अवशेष भारत में कहाँ प्राप्त हुए? तो गोवा में पुर्तगाली संस्कृत के अवशेष प्राप्त हुए, क्योंकि जो पुर्तगाली थे उन्होंने अपना विस्तार गोवा में किया था। स्वामी दयानंद सरस्वती ने प्रथम आर्य समाज की स्थापना कहाँ पे किया? तो बम्बई में, जो कि 1875 में हुआ। आर्य समाज की स्थापना पूछी गई है, 1875 में हुआ। और आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? तो दयानंद सरस्वती थे। रामकृष्ण मिशन की स्थापना की, तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद की। स्वामी विवेकानंद अलग हैं और स्वामी दयानंद सरस्वती अलग हैं। अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया? तो 1835 में। जब इनका 1833 का चार्टर आया तो उसमें व्यवस्था की गई कि अब भारत में अंग्रेजी शिक्षा को लागू किया जाएगा। <clears throat> बुनियादी शिक्षा का विचार पहले किसने प्रस्तुत किया? तो बुनियादी शिक्षा का विचार जो है यह महात्मा गांधी ने प्रस्तुत किया था। अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक कौन था? तो सर सैयद अहमद खान को अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक माना जाता है। आगे हमारा अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की? ये थे हमारे सर सैयद अहमद खान। नए भारत का पैगंबर किसे कहा जाता है? तो नए भारत का पैगंबर राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। ब्रह्म समाज के संस्थापक किसको माना जाता है? तो ये राजा राम मोहन राय को माना जाता है। राजा राम मोहन राय को किसकी, किसका संस्थापक माना जाता है? तो ब्रह्म समाज का संस्थापक जो है राजा राम मोहन राय को माना जाता है। और राजा राम मोहन राय को रा, राजा की उपाधि किसने दी थी? तो मुगल सम्राट जो था अकबर द्वितीय, अकबर नहीं, जो अकबर द्वितीय था, ये जब उत्तर मुगल काल में हम उत्तर मुगल शासक पढ़ेंगे तो उसमें हम आपको बताएंगे अकबर द्वितीय था जो पेंशन पे रहने वाला अंग्रेजों का पेंशनर था, उसने अपनी पेंशन बढ़वाने के लिए जो राजा राम मोहन राय थे इनको राजा की उपाधि दिया और लंदन भेज दिया, जहाँ पे इनका ब्रिस्टल में मृत्यु भी हो गई। अब हम देख लेते हैं प्रार्थना समाज का संस्थापक। तो प्रार्थना समाज का संस्थापक आत्मा राम पांडुरंग थे। राजा राम मोहन राय ने किसके विरुद्ध एक ऐतिहासिक आंदोलन का आयोजन किया? तो सती प्रथा, जो हमारे यहाँ कुप्रथा के रूप में सती प्रथा हुआ करती थी, तो इसके विरुद्ध इन्होंने आंदोलन चलाया और विलियम बेंटिक के मदद से सती प्रथा को समाप्त करवाया। रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन का फेलो बनने वाला सबसे पहला भारतीय कौन था? तो ये थे एसी वाडिया। उपनिवेशी भारत में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की। सर्वोदय का आशय क्या है? तो सर्वोदय का आशय है सबका उत्थान। सत्य शोधक सभा के संस्थापक महाराष्ट्र में कौन थे? तो ये थे ज्योतिबा फूले। औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की? तो एक पंडिता रमाबाई ने औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना की। गांधी जी का प्रिय गीत वैष्णव जन तो किसने रचा है? तो वैष्णव जन तो नरसी मेहता ने गांधी जी का प्रिय गीत लिखा है। वर्षों पहले हमने नियत के साथ एक वादा किया था और अब वह आदा वादा जो है पूरा करने का समय आ गया है। यह शब्द 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की रात को किसने कहे थे? तो ये कहे थे हमारे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री Jawaharlal Nehru. The Indian war of independence नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो ये थे हमारे वीर बी डी सावरकर। किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जिह्वा नहीं बल्कि मन है? महात्मा गांधी जी के वे वक्तव्य थे। यह विचार किसने विकसित किया था कि साधन ही उद्देश्यों का औचित्य बनाते हैं? तो यह विचार थे हमारे महात्मा गांधी के। आधुनिक भारत में गांधी जी का बहुत ही महत्व है। अब हम देख लेते हैं किसने कहा था सत्य परम तत्व है और वह ईश्वर है, तो ये हमारे महात्मा गांधी के वक्तव्य थे। किसने भारतीय किसको भारतीय बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है? तो भारतीय बिस्मार्क के रूप में वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है। भारत के सम्मानीय बुजुर्ग दादाजी के नाम से कौन विख्यात हैं? तो ये हमारे थे दादा भाई नौरोजी। भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया? दादा भाई नौरोजी ने किया। ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाले पहले भारतीय दादा भाई नौरोजी थे। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में चुना जाने वाले पहले भारतीय दादा भाई नौरोजी थे। भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवहन या ड्रेन ऑफ वेल्थ की जो सिद्धांत दिया तो दादा भाई नौरोजी ने दिया। ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो दादा भाई नौरोजी ने प्रस्तुत किया। और हम देख लेते हैं भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है या यूपी पेट की परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो भारत का दादा या ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। गांधी जी को माना जाता है दार्शनिक अराजकतावादी। तो दार्शनिक अराजकतावादी किसको माना जाता है? तो हमारे महात्मा गांधी जी को माना जाता है। जब महात्मा गांधी की हत्या हुई तब किसने कहा था कोई विश्वास नहीं करेगा कि ऐसे शरीर और आत्मा वाला एक आदमी धरती पर चला था? तो अल्बर्ट आइंस्टीन, जो कि आप जानते ही हैं अल्बर्ट आइंस्टीन को, ये बहुत ही बड़े विद्वान थे। तो इन्होंने महात्मा गांधी की हत्या पर अपने विचार व्यक्त किए कि कोई विश्वास ही नहीं करेगा कि ऐसे शरीर और आत्मा वाला ऐसा कोई आदमी पैदा हुआ था जो कभी इस धरती पर चला भी था। महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा? तो विंस्टन चर्चिल ने महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर की संज्ञा दी। करो या मरो या करेंगे या मरेंगे, गांधी जी ने राष्ट्र को यह मंत्र किस जन आंदोलन के अवसर पर दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान करो या मरो का नारा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी जी ने दिया था। करो या मरो का प्रसिद्ध नारा महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो भगत सिंह ने दिया था।
राष्ट्रीय संघर्ष के दौरान प्रसिद्ध समाचार पत्र केसरी का संपादक या संस्थापक कौन था? तो लोकमान्य तिलक। भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने वाला पहला यूरोपियन कौन था? तो चार्ल्स विल्किंस जो था, यह भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने वाला प्रथम यूरोपीय था। गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा था? भगवत गीता को गांधी जी ने अपनी धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा था। सिखों की पवित्र पुस्तक आदि ग्रंथ का संकलन किसने किया? तो गुरु अर्जुन देव ने सिखों की पवित्र पुस्तक आदि ग्रंथ का संकलन किया। प्रसिद्ध क्रांतिकारी गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, इसकी रचना किसने की थी? तो राम प्रसाद बिस्मिल ने सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, इसकी रचना राम प्रसाद बिस्मिल ने की थी, जो कि हमारे क्रांतिकारी नेता हुआ करते थे। स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और हम इसको लेकर रहेंगे, यह कथन हमारे बहुत ही प्रसिद्ध लोकमान्य तिलक के हैं। भारतीय अशांति का जनक हमारे बाल गंगाधर तिलक को माना जाता है। कौन यंग इंडिया और हरिजन के संपादक थे? तो यंग इंडिया और हरिजन के संपादक हमारे महात्मा गांधी थे। उपन्यास नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? तो मधुसूदन दत्त जो थे, इन्होंने उपन्यास नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किया। अमर राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या बंकिम चंद्र चटर्जी। वंदे मातरम के रचयिता हमारे बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। वंदे मातरम जो हमारा राष्ट्रगीत है, इसके बारे में अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो इसी चैनल पर हमारा एक जो है क्वालिटी में एक वीडियो बनाया गया है, जो कि डेडिकेटेड वीडियो है भारत के प्रतीक और राष्ट्रीय चिन्ह पर। उसी में, उसमें हमने भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम पर विस्तृत चर्चा की है, वहाँ पे आप देख सकते हैं। आगे देखते हैं, यह किसने कहा था? इस समय मध्य रात्रि होते ही जब संसार सो रहा है, भारत जीवन और स्वतंत्रता के लिए जाग उठा है। तो यह हमारे प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के वक्तव्य थे। फ्रंटियर गांधी पद के साथ कौन संबंधित है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को फ्रंटियर गांधी के नाम से संबोधित किया जाता है। सीमांत गांधी किसका उपनाम था? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी की संज्ञा दी गई थी। इन्होंने एक लाल कुर्ती दल का भी गठन किया था। लेडी विद द लैंप के नाम से कौन विख्यात है? तो जो हमारी फ्लोरेंस नाइटिंगेल हैं, लेडी विद द लैंप के नाम से विख्यात हैं।
आगे हमारा है, गांधी जी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो गांधी जी को सबसे पहले राष्ट्रपिता कहने वाले हमारे सुभाष चंद्र बोस थे। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका नाम क्या था? तो दक्षिण भारत में जो प्रकाशित पत्रिका थी इंडियन ओपिनियन, इसको महात्मा गांधी जी द्वारा प्रकाशित किया गया था। भारत में अंग्रेजी का पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो भारत में अंग्रेजी का पहला समाचार पत्र ए जे ए हिक्की ने शुरू किया। पश्चिमी भारत के किस धार्मिक सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? तो गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी कहा जाता है। रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित गीत जनगणमन सर्वप्रथम जनवरी 1912 में किस नाम से प्रकाशित हुआ था? तो भारत भाग्य विधाता के नाम से 1912 में प्रकाशित हुआ था। जनगणमन जो हमारा रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा राष्ट्रगान जो हमारा देश का लिखा गया है, तो ये कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया और बाकी इसकी सारी जानकारियाँ अभी हमने आपको बताया कि हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो यूट्यूब पर पड़ा हुआ है, उसमें आप देख सकते हैं, जो कि संविधान का है, जिसमें हमने प्रतीक चिन्हों के बारे में चर्चा किया है, उसमें हमने जनगणमन के बारे में पूरी जानकारियाँ दी हैं। ब्रिटिश इंडिगो बागाना मालिकों के अत्याचारों का वर्ण किसके, किस करने वाला प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण। तो नील दर्पण किसने लिखा है? दीन बंधु मित्र ने। तो दीन बंधु मित्र जो हैं, इन्होंने नील दर्पण का जो नील दर्पण नाटक है, इसके, इसको किसने लिखा है? तो दीन बंधु मित्र ने। अपने उपन्यास आनंद मठ में बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा बंगाल के किस विद्रोह का उल्लेख किया गया है? तो बंगाल में किस विद्रोह का विशेष उल्लेख किया गया है? तो सन्यासी विद्रोह जो हुआ था, तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में इसकी चर्चा की है। अरविंद घोष को किस मामले में गिरफ्तार किया गया था? अलीपुर जो बम कांड हुआ था, अलीपुर बम मामला जो, उसी में अरविंद घोष को गिरफ्तार किया गया था। लाहौर षड्यंत्र मामला किसके विरुद्ध रजिस्टर किया गया था? तो भगत सिंह को लाहौर षड्यंत्र में फंसाया गया, जिसको, जिसमें इनको फांसी पे चढ़ाया गया। तो भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी पर कब चढ़ाया गया? 23 मार्च 1931 को। तो 23 मार्च को हमारा शहीद दिवस भी मनाया जाता है। नौजवान भारत सभा किसके स्थापित की थी? तो सरदार भगत सिंह ने नौजवान भारत सभा स्थापित की थी। यूएसए में सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना किसने की? तो लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को शहर में की थी। गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ पर था? तो सैन फ्रांसिस्को यूएसए में।
वर्ष 1914 में भारतीय राष्ट्रीय दल की बर्लिन में स्थापना किसने की थी? तो बर्लिन में स्थापना चंपा करमन पिल्लई के द्वारा की गई थी। मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली कहाँ पे चलाई थी? तो बैरकपुर में। मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह की पहली गोली चलाई थी। तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किसने शुरू किया था? सिपाहियों के द्वारा। तो जो बैरकपुर छावनी के सिपाही थे, जिनमें मंगल पांडे लीड कर रहे थे, तो उन्होंने अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह की शुरुआत बैरकपुर छावनी में गोली चलाकर की थी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रशासनिक परिणाम शक्ति का अंतरण था ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश सम्राट को। बहादुर शाह कौन था? बहादुर शाह अंतिम मुगल शासक था, जिसको बहादुर शाह जफर के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यह जफर नाम से शायरियां लिखा करता था। और इसका अंग्रेजों ने इसको निर्वासन करके बांग म्यांमार में भेज दिया, जिसको उस समय बर्मा बोला जाता था। बर्मा के रंगून शहर में इसको निर्वासित कर दिया गया था, जहां पे उसकी उन्नीस सौ बासठ में मृत्यु हो गई। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का जनरल गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग, जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल था। कानपुर के गदर का नेतृत्व किसने किया था? तो कानपुर के गदर का नेतृत्व ए नाना साहिब ने किया। नाना साहिब किसको जाना जाता है? तो नाना साहब जो कानपुर के पेशवा बाजीराव थे, उन्हीं के दत्तक पुत्र थे नाना साहिब, जिन्होंने कानपुर के गदर का नेतृत्व किया। और उनका नाम क्या था? उनका वास्तविक नाम था धोंधू पंत। तो धोंधू पंत का जो मतलब इनका नाम कहा जाता, इनको कहा जाता था नाना साहेब। लाल किले में मुगल अस्तित्व किसके पतन के साथ समाप्त हुआ? तो बहादुर शाह जफर के पतन के साथ मुगल जो है लाल किले में अंतिम मुगल कौन था? तो मुगल शाह जब बहादुर शाह जफर। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठारह अट्ठावन में रानी की उद्घोषणा जारी करने के लिए शाही दरबार कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो यह आयोजित किया गया इलाहाबाद में, जिसको आप मिंटो पार्क जानते हैं, वहीं पे उस उद्घोषणा की प्रति पढ़ी गई थी। ब्रिटिश क्राउन ने ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत की भारत पर प्रभुसत्ता किस वर्ष में प्राप्त की थी? अठारह सौ अट्ठावन में। सेना भर्ती अधिनियम कब लागू हुआ? तो अठारह सौ छप्पन में। और ये किसने लागू किया था? डलहौजी ने। नाना साहिब का दूसरा नाम क्या था? तो धोंधू पंत, अभी हमने ऊपर आपको बताया। अठारह सौ सतहत्तर के इंपीरियल दरबार के हाथ से काती हुई खादी के कपड़े पहनकर कौन गया था? तो जे बी जोशी जो थे, ये इंपीरियल दरबार में खादी के वस्त्र पहनकर गए थे।
बंगाल में राजस्व का इत्तमरारी जो है जिसको अस्थायी बंदोबस्त कहा जाता है, किसने लागू किया था? तो यह था कॉर्नवालिस। ब्रिटिश शासन के दौरान तत्कालीन मद्रास प्रेसिडेंसी में रैयतवाड़ी प्रणाली की शुरुआत करने वाला कौन था? तो थॉमस मुनरो। तो रैयत प्रणाली किसने शुरुआत की? थॉमस मुनरो ने। और अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया? या कॉर्नवालिस ने शुरू किया। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग्स था। और बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स। यही प्रश्न आपको दो बार मिल गया। आगे देख लेते हैं, अंग्रेजों ने भारत में रेलवे किस उद्देश्य से शुरू किया था? तो अंग्रेजों का जो उद्देश्य था ब्रिटिश वाणिज्य और प्रशासनिक नियंत्रण की सुविधा के लिए, कि ट्रेनों के माध्यम से जो भी उनके वाणिज्य संबंधित और सामानें हैं वो इंग्लैंड भेजने के लिए, और प्रशासनिक नियंत्रण, क्योंकि विद्रोह इतना ज़्यादा हो रहा था तो विद्रोह को दबाने के लिए अंग्रेजों ने भारत में रेलवे की शुरुआत की। किस भारतीय राज्य पर कब्जा करने के लिए राज्य अपहरण नीति को नहीं अपनाया गया था? तो पंजाब को, जैसे राज्य अपहरण की नीति चलाई गई थी डलहौजी के द्वारा, तो पंजाब राज्य को इसके द्वारा नहीं अपनाया गया था। सिविल भारत सिविल मतलब भारतीय सिविल सेवा में अर्हता प्राप्त प्रथम भारतीय कौन थे? तो ये थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। किस गवर्नर ने भारत में पहली बार सिविल सेवाएं की? तो कॉर्नवालिस जो था भारत में पहली बार सिविल सेवाएं शुरू करने वाला गवर्नर था। इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स द्वारा भारत के किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग चला? तो वारेन हेस्टिंग्स पर। इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में वारेन हेस्टिंग्स पर महाभियोग चला था। किस गवर्नर जनरल का नाम राज्य हड़प नीति डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के साथ जुड़ा? तो लॉर्ड डलहौजी के लॉर्ड डलहौजी पर राज्य हड़प नीति या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का नाम जुड़ता है। तो भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो भारत का अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन था। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये थे राजगोपालाचारी। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल ये भी राजगोपालाचारी थे। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड माउंटबेटन थे। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किसने पारित किया था? तो लॉर्ड कर्जन ने भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया था। भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा गया? तो लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा गया। भारत में पहली बार अठारह में किस स्थान से रेल यात्रा प्रारंभ की गई? मुंबई से चली, जो कि मुंबई से ठाणे तक चली। कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो 1773 का जो एक्ट आया था उसी के माध्यम से 1774 में कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई।
तो 1774 में कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई, जिसके न्यायाधीश एलिजा इम्पे को बनाया गया। किस चार्टर एक्ट से चीन के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार का एकाधिकार समाप्त हुआ? तो 1833 का जो चार्टर एक्ट था उसी के उसी के द्वारा चीन के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार समाप्त हुआ, जो कि चीन और चाय का व्यापार जिस पर 1813 के एक्ट में आया था कि कंपनी का एकाधिकार तो सब जगह से समाप्त कर दिया गया, लेकिन चीन और चाय का व्यापार पे एकाधिकार बना रहा। लेकिन 1833 के चार्टर एक्ट पे चीन के साथ इस एकाधिकार को भी समाप्त कर दिया गया। सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति की शुरुआत भारत में किसके द्वारा हुई? तो 1909 के मिंटो मार्ले सुधार, जिसको उन्नीस नौ का मिंटो मार्ले सुधार के नाम से जाना जाता है, तो इसमें सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति की शुरुआत की गई। किस अधिनियम की महत्वपूर्ण विशेषता प्रांतीय प्रांतीय स्वायत्तता थी? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा भारतीयों को प्रांतीय स्वायत्तता का अधिकार दिया गया। 1919 के अधिनियम में द्विशासन धारणा को किस, जिस व्यक्ति ने परिचित कराया वे थे मांटेग्यू। तो मांटेग्यू ने द्विशासन धारणा को राज्यों में, जैसे प्रांतों में उस समय द्विशासन की व्यवस्था की गई। द्वैध शासन किस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट द्वारा लागू किया गया? तो 1919 के इंडिया एक्ट के द्वारा लागू किया गया। अभी जो हमने आउटलाइन की क्लास जो संविधान की पढ़ाई है उसमें हमने पूरा संविधान का विकास पढ़ाया, उसमें इन सब की ये जानकारी आप, आपको काफ़ी डिटेल में दी गई है। बाकी जब हम संविधान का विकास फिर और इतिहास में जब हम पूरा पढ़ाएंगे तो उसमें भी पूरा विकास बढ़ाएंगे। अभी तो हमने बस ONELINER क्वेश्चन लिया है जिससे आगामी जो एग्जाम आने वाले हैं उसमें आपको हेल्प मिल सके। तो 1921 का नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेज किसके द्वारा आरंभ किया गया? तो ड्यूक ऑफ कैनाट के द्वारा नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेज आरंभ किया गया। रोलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू किया? तो चेम्सफोर्ड जो, तो रोलेट एक्ट जब आया तो उस समय चेम्सफोर्ड भारत में था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 किस पर आधारित थी? तो साइमन कमीशन पर आधारित थी। भारत के लिए संविधान बनाने वाली संविधान सभा किस वर्ष स्थापित की गई? तो 1946 में स्थापित की गई। पंजाब में कृषि आंदोलन आयोजित करने के लिए लाला लाजपत राय को किस वर्ष निर्वासित करके मांडले भेजा गया था? तो 1907 में। दादा भाई नौरोजी के अनुसार स्वराज का अर्थ क्या है? तो स्वशासन, स्वशासन जो है वो नवराज, नौरोजी जो हमारे दादा भाई नौरोजी थे उनके अनुसार स्वराज का अर्थ है।
गांधी जी ने विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के लिए कौन सा आंदोलन चलाया? तो कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन देने के लिए, जिससे विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार हो सके। गांधी जी सच्चे समर्थक थे कुटीर उद्योगों के, जिसको आप हथकरघा उद्योग कहते हैं, ये गांधी जी से ही प्रेरित है। किसकी विफलता के बाद स्वराज पार्टी बनाई गई थी? तो असहयोग आंदोलन की विफलता के बाद स्वराज पार्टी बनाई गई थी। तो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी बनाई थी असहयोग आंदोलन के बाद। तो असहयोग आंदोलन के बाद जो स्वराज पार्टी बनाई गई थी तो तो जो स्वराज पार्टी किसके आ, मतलब किसके आ, अंतर्गत बनाई गई थी? तो उसके जो नेतृत्वकर्ता थे सी आर दास यानी कि चितरंजन चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। आगे हमारा है मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास संस्थापक थे। अभी हमने आपको बताया स्वराज पार्टी के संस्थापक थे। लंदन में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किसकी चर्चा के लिए किया गया था? तो भारत का भावी संविधान जो हमारा, इसकी चर्चा गोलमेज सम्मेलन के आयोजन में की गई थी। तो कांग्रेस का जो पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष श्रीमती एनी बेसेंट थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट, वही प्रश्न है। जब स्वतंत्रता की माउंटबेटन योजना स्वीकार की गई उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो आचार्य जे बी कृपलानी थे। सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से निकलने के बाद किस पार्टी की स्थापना की? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? अभी आपको उत्तर मिल गया, सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। 12 अप्रैल 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने एक नगर में भारतीय राष्ट्रीय सेना का झंडा फहराया था। वह नगर इस समय किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो मणिपुर में है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। वर्ष अठारह में हुई भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम मीटिंग की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? ते थे श्री व्योमेश चंद्र बनर्जी द्वारा। इंडियन नेशनल कांग्रेस का संस्थापक कौन था? तो ये थे एओ ह्यूम। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला महासचिव तो ये थे एओ ह्यूम। खिलाफत आंदोलन किसको अपमानित करने के खिलाफ विरोध करने के लिए प्रारंभ किया गया था? तो तुर्की खलीफा का विरोध करने के जो खिलाफत आंदोलन चलाया गया था, तो जो तुर्की खलीफा थे इनके खिलाफ विरोध करने के लिए प्रारंभ किया गया था। तो पाकिस्तान किसने गढ़ा? तो पाकिस्तान जो है चौधरी रहमत अली ने गढ़ा था।
जो कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का छात्र था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग की ऐतिहासिक मिलन हुआ? तो 1916 का जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ उसमें लखनऊ में तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक हो गई। नरम दल और गरम दल के बीच फूट कहाँ पर और किस वर्ष में पड़ा? तो 1907 में कांग्रेस के जो सूरत का अधिवेशन हुआ वहाँ पर नरम दल और गरम दल में फूट हो गई। इंडियन नेशनल कांग्रेस का बंटवारा मध्यमार्गी या चरमपंथी वर्गों में किस वर्ग में हुआ? तो 1907 में यही नरम दल और गरम दल का विभाजन, ये भी वही प्रश्न है, बस पूछने का तरीका बदल गया है। जलियांवाला बाग हादसे में किस ब्रिगेडियर का संबंध था? तो जनरल डायर। एक जनरल आर डायर था और एक जनरल ओ डायर था। तो कलकत्ता, मद्रास और बम्बई में उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई थी। तो 1861 में कलकत्ता, मद्रास और बम्बई में उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई थी। पूना समझौता जो 1932 में हुआ किसके बीच हुआ? तो गांधी जी और अंबेडकर के मध्य हुआ, क्योंकि अंबेडकर अल्प जो जो शूद्र समुदाय के हुआ करते थे हरिजन, उनके लिए पृथक निर्वाचन की मांग कर रहे थे। तो लेकिन गांधी जी चाहते थे कि ये पृथक निर्वाचन का मामला ख़त्म करके समाप्त किया जाए। तो गांधी जी और अंबेडकर के बीच इस पर काफ़ी बहस हुआ, तब जाके यह समझौता सफल हुआ, जिसको पूना समझौता के नाम से जाना जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? तो जॉर्ज यूले था, जो कि अंग्रेज था। तो जो हमारे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ करता था तो उसमें प्रथम अध्यक्ष जो अंग्रेज बना था तो जॉर्ज यूले बना था। होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? प्रथम विश्व युद्ध के दौरान होम रूल लीग की स्थापना की गई थी। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? तो आगा खान ने की थी। मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1906 में हुई थी। विभाजन परिषद का अध्यक्ष कौन था? तो विभाजन परिषद का अध्यक्ष लॉर्ड माउंटबेटन था। फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत आने वाले साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया क्योंकि उसके सभी सदस्य अंग्रेज थे। तो जो फरवरी में 1928 में भारत में साइमन कमीशन आया तो इसमें जो जो भी थे तो सभी इसमें अंग्रेज थे, तो इनको गोरों का कमीशन कहा गया, जिसमें कोई भी भारतीय नहीं था। तो ये भारत के लिए बनाया जाने वाला कानून था जिसमें भारत के कोई भी सदस्य शामिल नहीं थे, जिसलिए साइमन कमीशन का विरोध हुआ और गो साइमन के नारे लगाए गए। भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की? गोपाल कृष्ण गोखले ने की। सर्वेंट सोसाइटी ऑफ इंडिया की स्थापना किसने की? तो गोपाल कृष्ण गोखले, जिनको जी के गोखले कह सकते हैं। गुजरात में साबरमती आश्रम की स्थापना 1917 में गांधी जी के द्वारा की गई।
लाला लाजपत राय किसके विरुद्ध प्रदर्शन करते हुए पुलिस की नृशंसता का शिकार हुए थे? तो साइमन कमीशन के, साइमन कमीशन जो आया था उन्हीं के विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे। तो जहां पर लाला लाजपत राय को पुलिस ने लाठियों से पीट कर हत्या कर दी, उसी के बदला स्वरूप हमारे आज जो शहीद भगत सिंह हैं उन्होंने बदला लिया। उसी के बाद हमारे भगत सिंह को फांसी की सज़ा हो गई थी। बाल गंगाधर तिलक किसके, किसे अपना राजनीतिक गुरु कहते थे? तो दादा भाई नौरोजी को बाल गंगाधर तिलक अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। चिटगांव शस्त्रागार पर धावा किसके नेतृत्व में बोला गया? तो सूर्य सेन के नेतृत्व में बोला गया। गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर कब हुआ? तो 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुआ था। कौन से गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने भाग लिया था? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में, जो कि 1931 में हुआ था, उस सम्मेलन में महात्मा गांधी ने भाग लिया था। उस राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष कौन था जिसने भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन सीमांकन करने का सिफारिश किया? तो फजल अजी, फजल अली आयोग जो बनाया गया था, जिसने भाषाई आधार पर राज्यों का पुनः सीमांकन करने की सिफारिश की थी। स्वतंत्र भारत में पहली गैर कांग्रेस सरकार किस राज्य में बनी थी? तो केरल में बनी थी। 1937 में कांग्रेस ने मंत्रिमंडल बनाए छह राज्यों में। महात्मा गांधी किसकी कृतियों से अत्यधिक प्रभावित थे? तो महात्मा गांधी जो है ये लियो टॉलस्टॉय की कृतियों से प्रभावित थे। गांधी जी ने सत्याग्रह की कला को अभ्यास रूप में कहाँ से सीखा? तो दक्षिण अफ्रीका से सीखा। सत्याग्रह शब्द का निर्माण किसने किया था? तो गांधी जी ने किया था। दक्षिण अफ्रीका के किस शहर में गांधी को श्वेत लोगों द्वारा पीटा और पटरी से नीचे फेंक दिया? तो मेरिसबर्ग में गांधी जी को श्वेत अधिकारियों के द्वारा पटरी के नीचे फेंक दिया गया था। गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन किस वर्ष में प्रारंभ किया? तो 1919 में। गांधी जी ने भारत में अपनी राजनैतिक गतिविधियों का प्रारंभ कहाँ से किया? तो चंपारण से किया। गांधी जी की अध्यक्षता में एकमात्र एआईसीसी अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया? तो बेलगाम में। तो जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ तो एकमात्र कांग्रेस का अधिवेशन जो कि बेलगाम में 1924 में हुआ, जिसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की। महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया? तो दांडी जब दांडी मार्च उन्होंने कानून का, जब नमक का कानून तोड़ने के लिए दांडी मार्च का शुरुआत किया था। गांधी जी खादी को किसका प्रतीक मानते थे? आर्थिक स्वतंत्रता का प्रतीक मानते थे। 1937 में किन दो राज्यों में गैर कांग्रेस प्रतिमंडल थे? तो बंगाल और पंजाब में।
उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस किसे हराकर कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष चुने गए थे? पट्टाभी सीतारमैया को। तो उन्नीस सौ अड़तीस में सुभाष चंद्र बोस तो कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष चुने गए। जब दोबारा चुनाव हुआ उन्नीस सौ उनतालीस में, तब भी सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष चुने गए और पट्टाभी सीतारमैया की हार हुई, जिनमें पट्टाभी सीतारमैया जो थे ये गांधी जी के कैंडिडेट थे। तो जिनमें गांधी जी ने कहा पट्टाभी सीतारमैया की हार ये मेरी हार है, जिससे सुभाष चंद्र बोस काफ़ी आहत हुए और उन्होंने इस्तीफा दे दिया। और अगले अध्यक्ष जो बने वो बने हमारे भारत के प्रथम जो राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो पेपर में पूछा जा चुका है कि जब उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था तो उस समय अध्यक्षता किसने की थी? तो उस समय अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किया था। कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आया था। गांधी जी ने किस आंदोलन का समर्थन किया था? अस्पृश्यता का समर्थन किया था। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करने के लिए कौन सा मुख्य कारण था? क्रिप्स मिशन की विफलता। अंग्रेजों के लिए गांधी जी का प्रसिद्ध भारत छोड़ो आंदोलन का आरंभ कब हुआ? 1942 में। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में किस महीने में शुरू किया गया था? तो अगस्त में। क्रिप्स मिशन भारत में कब आया? तो 1942 में क्रिप्स मिशन भारत में आया। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार का गठन कहाँ किया गया? तो बलिया में। चौरी चौरा कांड के बाद गांधी जी ने स्थगित कर दिया। तो असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने चौरी चौरा कांड के बाद स्थगित कर दिया था। असहयोग आंदोलन को किसके कारण स्थगित किया गया था? तो चौरी चौरा घटना के कारण। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग को अपना प्रसिद्ध प्रस्ताव 1920 में कहाँ प्रस्तुत किया? कलकत्ता में। किस आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों दोनों को समर्थन मिला था? तो असहयोग आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों को दोनों का समर्थन मिला था। महात्मा गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो 1930 में शुरू किया गया। नमक सत्याग्रह किस सन में प्रारंभ हुआ था? तो 1930 में। गांधी का दांडी मार्च किसका हिस्सा था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का हिस्सा था। नमक कानून के उल्लंघन में गांधी जी ने एक आंदोलन शुरू किया था जिसका नाम था सविनय अवज्ञा आंदोलन। पूर्ण स्वराज की शपथ कांग्रेस के किस अधिवेशन में ली गई थी? तो लाहौर का जो अधिवेशन रावी नदी के तट के किनारे हुआ था, जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी, वहां पे पूर्ण स्वराज की शपथ लिया गया। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई? तो लाहौर अधिवेशन में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव स्वीकार किया गया? उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में, जो कि 31 दिसंबर को मध्यरात्रि में आरंभ किया गया।
1932 ईस्वी में अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने की थी। स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो जीवी मावलंकर थे। सर्वोदय और भूदान आंदोलन से कौन संबंधित हैं? तो आचार्य विनोबा भावे। सर्वोदय की अवधारणा के संस्थापक कौन थे? महात्मा गांधी। जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, यह किसने कहा था? तो जॉन लॉक ने कहा था। सुधार आंदोलन क्या है? पोप के प्रभुत्व के खिलाफ विद्रोह या सुधार आंदोलन है। फासिस्टवाद की विचारधारा किस देश में विकसित हुई? तो इटली में। लोकतांत्रिक समाजवाद की विधियां क्या है? समझाना और प्रचार करना। रूस के पॉपुलिस्ट आंदोलन अराजकतावाद के सह संस्थापक कौन थे? मिखाइल मैक्यूमिन। समाजवाद मूलतः किसका आंदोलन है? तो समाजवाद मूलतः कामगार का आंदोलन है। चीन की ग्रेट वॉल, जिसको महान दीवार कहते हैं, तो यह किसका, इसने किसका निर्माण करवाया था? तो सी हुआंग ती ने महान दीवार ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का निर्माण करवाया था। बर्मा का प्राचीन भारत में कहा जाता था स्वर्ण भूमि, तो बर्मा जो इस समय म्यांमार है, इसको प्राचीन भारत में, बर्मा को प्राचीन भारत में स्वर्ण भूमि कहा जाता था। मार्को पोलो किस लिए विख्यात है? तो मार्को पोलो चीन, भारत और एशिया की यात्रा करने के लिए विख्यात है। कार्ल मार्क्स की पुस्तक दास कैपिटल प्रकाशित हुई थी अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में। 19वीं शताब्दी के अंत में कौन सा देश सबसे बड़ी औपनिवेशिक शक्ति के रूप में उभरा था? तो ब्रिटेन, जिसने, जिसका कभी सूर्यास्त नहीं हुआ। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान के किन शहरों में परमाणु बम गिराए गए थे? तो हिरोशिमा और नागासाकी में। 6 अगस्त और 9 अगस्त को हिरोशिमा और नागासाकी में परमाणु बम गिराए गए थे। रूसी क्रांति किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? रूसी क्रांति 1917 में प्रांति, प्रा, प्रारंभ हुई थी। बोस्टन चाय पार्टी की घटना का संबंध किससे है? तो अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध से है। क्रीमियम, जो क्रीमियन युद्ध का समापन किस प्रकार हुआ था? तो पेरिस समझौता जो हुआ, इससे क्रीमिया युद्ध समाप्त हुआ। <clears throat> अठारह सौ चौवन से अठारह सौ छप्पन में क्रीमियन युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? तो यह रूस और तुर्की के बीच लड़ा गया था, जिसे पेरिस के समझौते के साथ समाप्त किया गया। प्रथम विश्व युद्ध में जापान किसकी ओर से लड़ा था? तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी के खिलाफ यूनाइटेड किंगडम के साथ, तो जर्मनी के खिलाफ लड़ा था और यूनाइटेड किंगडम के साथ जापान जो है युद्ध लड़ा था प्रथम विश्व युद्ध। किस संधि के किस संधि से प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ? तो वर्सेल्स की संधि जो हुई थी इससे प्रथम विश्व युद्ध की समाप्त हुई। लौह आवरण शब्द किसके, किसने बनाया था? तो विंस्टन चर्चिल ने लौह आवरण शब्द बनाया था। यूनाइटेड नेशन शब्द किसने गढ़ा था? तो रूजवेल्ट जो था उसने यूनाइटेड नेशन शब्द गढ़ा था। मेन काम्फ का लेखक कौन है? तो हिटलर जो है मेन काम्फ का लेखक है। राज सिंहासन पर बैठने वाला सबसे अधिक आयु का ब्रिटिश राजा या रानी कौन है? तो क्वीन मैरी ट्यूडर जो है ये ब्रिटिश शासन जो राज सिंहासन पर बैठने वाले पहले मतलब सबसे अधिक आयु के ब्रिटिश राजा या रानी थे। आज का हमारा यहीं पे समाप्त होता है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जितने ज़्यादा ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उतने ज़्यादा ही आपको और भी इस चैनल पर जानकारियाँ मिलेंगी। तो आज का क्लास हमारा यहीं पे समाप्त होता है। धन्यवाद।